हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग समझने जा रहे हैं class 6 history का chapter 1, what can we know about the past. हम लोग पास्ट के बारे में क्या जान सकते हैं। स्टूडेंट्स, इस चैप्टर का मेन पर्पस है आपको ये समझाना कि हिस्ट्री की स्टडी किस तरीके से यूजफुल हो सकती है, हम हिस्ट्री पढ़कर क्या कुछ जान सकते हैं, और साथ ही ये समझने की कोशिश करना कि हिस्ट्री में हम जो भी कुछ पढ़ते हैं उसका वास्तविक सोर्स क्या है, वो कैसे, वो जानकारी हम तक कैसे आती है और उस जानकारी को हमारे तक लाने के लिए कौन-कौन इंपॉर्टेंट है। साथ ही हमें एक ब्रीफ ओवरव्यू ये भी मिलेगा कि हम जो सोसाइटी अपने आसपास देख रहे हैं उसका डेवलपमेंट आखिर कैसे हुआ है, उसमें क्या स्टेप्स लगे हैं। एक बहुत डिटेल तो नहीं, लेकिन एक ब्रीफ ओवरव्यू जरूर मिल जाएगा हमें। तो आइए चलिए हम लोग शुरू करते हैं अपने चैप्टर को। Introduction. The study of history allows us to uncover various aspects of the past. तो हिस्ट्री की जो स्टडी है वो हमें पास्ट के बहुत सारे एस्पेक्ट्स को, यानी कि बहुत सारे नज़रिए को जानने में हेल्प करती है, जानने की क्षमता देती है। इससे हिस्ट्री की स्टडी करके हम पास्ट की बहुत सारी चीज़ों को जान सकते हैं, उन्हें समझ सकते हैं। Through archaeological evidence, writings and artifacts we can gain insight into the lives of ancient people. तो जो भी आर्कियोलॉजिकल एविडेंस होते हैं, राइटिंग्स होती हैं, आर्टिफैक्ट्स होते हैं, we can gain insight into the lives of ancient people. इन सब की हेल्प से हम लोग जो एंशिएंट पीपल है, पुराने लोग हैं, उनके जीवन के को अंदर से गहराई से समझ सकते हैं। अभी आर्कियोलॉजिकल एविडेंस क्या है इसको भी हम लोग समझेंगे, साथ ही राइटिंग्स में क्या-क्या हो सकती है, आर्टिफैक्ट किसको कहते हैं ये भी हम लोग समझेंगे। तो इन सब चीज़ों की मदद से हम लोग जो पुराने लोग हैं, एंशिएंट लोग हैं, उनके जीवन को समझ सकते हैं। अब आप इस बात को समझिए कि जो पुराने हैं, जो, जो पुराने लोग हैं, प्राचीन लोग थे, वो बहुत पहले के थे। अब उनकी लाइफ को समझने के लिए चैलेंज क्या-क्या है। पहली बात कि जिस तरह का जीवन उनका था उस तरह का जीवन इस वक्त अब हम नहीं जी रहे हैं। दूसरी बात, वो जीवित नहीं है अपनी बातों को हमें बताने के लिए। तो इसका मतलब हम लोग इनडायरेक्ट एविडेंस, इनडायरेक्ट तरीके से हम उनकी बातों को समझेंगे। अगर उन्होंने कुछ लिख छोड़ा है, कोई काम किया हुआ है, जो उनके सामान है, इन चीज़ों की हेल्प से ही हम लोग उनके जीवन को समझ सकते हैं। तो ये सब समझने में हमें ये सारी चीज़ें, कौन सी चीज़ें, आर्कियोलॉजिकल एविडेंस, राइटिंग और आर्टिफैक्ट्स हमें हेल्प करेंगी। डेली लाइफ, तो अब हम लोग डेली लाइफ को भी समझेंगे। People's diet and food habits reveal information about their culture and available resources. तो जो भी लोगों का फूड हैबिट होती है और उनकी जो डाइट होती है, इससे हमें उनके इन्फॉर्म, उनके कल्चर के बारे में और अवेलेबल रिसोर्सेज के बारे में हमें पता चलता है। जैसे फॉर एग्जांपल, अगर हमें ये पता चल जाए कि कोई लोग या किसी एरिया के लोग बहुत ज़्यादा फिश खाते हैं, मछली खाते हैं, ठीक है, तो हमें इस बात का अंदाज़ा हो जाता है कि ज़रूर उनके आसपास कोई लेक होगा, तालाब होगा, ठीक है, या कोई रिवर होगी बड़ी, या वो समुद्र के किनारे, ओशन के किनारे रहते होंगे, मतलब जहां पर भी फिश मिलती हो, ठीक है। इसी तरीके से अगर किसी जगह के लोग राइस खाते हैं बहुत ज़्यादा, तो इसका मतलब उनके एरिया में क्या उगता होगा, बहुत ज़्यादा राइस उगाया जाता होगा। तो अब राइस उगाने के लिए क्या चाहिए, बारिश चाहिए, पानी चाहिए। तो इसका मतलब जिस एरिया में ये लोग रहते होंगे उसमें बहुत सारी बारिश होती होगी। तो इसका मतलब अगर हम लोग फूड हैबिट को समझ लें, फूड हैबिट को जान लें, तो हम लोग ये जान सकते हैं कि किस तरह का रिसोर्स यूज है उस एरिया में, किस तरह की चीज़ें उपलब्ध हैं, किस तरह की सुविधाएं उपलब्ध हैं उस एरिया में जहां पर कि लोग रह रहे हैं। इसलिए फूड इंपॉर्टेंट होता है समझना। और हम कल्चर भी समझ सकते हैं, जैसे कि अगर हमें ये समझ में आ गया कि किसी जगह के लोग नारियल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं, नारियल, ठीक है, तो इसका मतलब क्या होगा कि उनका जो कल्चर है वो नारियल पर डिपेंडेंट होगा। अब नारियल पर डिपेंडेंट है तो हमें क्या कर समझना होगा कि नारियल की लाइफ साइकिल समझनी होगी, नारियल कब उगता है, नारियल कब काटा जाता है, मार्केट में कब लाते हैं नारियल को, काटना मतलब तोड़ना, तो नारियल को कब तोड़ते हैं, मार्केट में फिर कब लाते हैं। अब इस हिसाब से हम समझ जाएंगे कि उन वो लोग जो है जो फेस्टिवल मनाते होंगे वो कब मनाते होंगे। जब नारियल की उपज अच्छी होगी, अच्छी पैदावार होगी तो उन्हें अच्छे पैसे मिलेंगे। तो इसका मतलब जो उनका फेस्टिवल होगा वो नारियल के कटने के आसपास होता होगा या नारियल के तोड़े जाने के आसपास होता होगा। तो इस तरीके से हम अपना पूरा पैटर्न उनके लाइफ का समझ सकते हैं। तो एंशिएंट पीपल का अगर हम फूड समझते हैं, डाइट और फूड समझते हैं, तो हमें दो चीज़ों के बारे में बहुत अच्छी समझ आ जाती है। एक तो उनके आसपास का रिसोर्स क्या है, यानी वो किस चीज़ के आसपास रहते हैं, समुद्र के आसपास रह रहे हैं, नदी के आसपास रह रहे हैं, तालाब के आसपास रह रहे हैं, या वहाँ बारिश अच्छी होती है, वहाँ पहाड़ अच्छे हैं, ये सब चीज़ें हमें समझने में मिलती हैं। दूसरी बात, हमें उनका कल्चर भी समझने में इससे हेल्प होती है। The type of clothing worn indicates societal norms and climatic conditions. अब वो जिस तरह के कपड़े पहनते हैं उससे भी हमें उनके सोसाइटल नॉर्म्स के बारे में पता चलता है। सोसाइटल नॉर्म्स का मतलब होता है कि सामाजिक जो रीति रिवाज होते हैं, तो सामाजिक रीति रिवाज के बारे में हमें उनके कपड़ों को देख करके पता चलता है। अब जैसे कहीं पर साड़ी पहनी जाती है, वहां का रीति रिवाज क्या है, साड़ी पहनने का। कहीं पर कुर्ता पहना जाता है, किसी अगर हम वेस्टर्न कंट्रीज में बोले तो वहाँ का रीति रिवाज कपड़ों को पहनने का अलग है। तो हमें उनके रीति रिवाज के बारे में अगर आप देखें अरेबियन कंट्री, मुस्लिम देशों को देखेंगे तो वहाँ के जो रीति रिवाज है कपड़ों को पहनने के वो थोड़े अलग तरह के, वो अपने अलग तरीके से चलते हैं। साथ ही साथ हमें उनके क्लाइमेटिक कंडीशन के बारे में भी पता चल जाता है। अब जहां पर गर्मी होगी बहुत ज़्यादा, उन क्षेत्रों में हम देखेंगे लोग कम कपड़े पहनते हैं या उनके कपड़े बहुत ढीले ढाले खुले खुले रहते हैं ताकि पसीना सूख सके, कॉटन का यूज ज़्यादा होता है।
ताकि पसीना सूखा जा सके, हवा शरीर में हवा का सर्कुलेशन अच्छा बना रहे, इस कारण से वहाँ के जो कपड़े हैं वो थोड़े हल्के हल्के होते हैं। लेकिन वहीं पर अगर हम देखें कि जिस जगह पर धूप बहुत कम है या ठंडी जगह है तो वहाँ पे वो फुल क, उनके जो कपड़े हैं वो मोटे होंगे थोड़े से, ताकि वो ठंड को शरीर में बचा रखें। इसी तरीके से धूल वाली जगहों पर ऐसे कपड़े वो पहनेंगे जहाँ धूल बहुत उड़ती है या रेगिस्तानी इलाका है, तो वहाँ पे ऐसे कपड़े पहनेंगे कि जो है धूल है, रेत है, उनके शरीर के अंदर ना जाए, तो वो पूरी बॉडी को कवर करते हैं। तो वहाँ के हमके क्लाइमेटिक कंडीशन का भी हमें पता चलता है, यानी कि अगर हम कपड़ों को देख लें, लोगों के कपड़ों को समझ लें, तो हमें ये पता चल जाएगा कि किस तरह का क्लाइमेट होता है उस एरिया में। Architecture of houses provide clues about the living standard and technology. और जो आर्किटेक्चर होता है घर का, घर की बनावट होती है, उससे लिविंग स्टैंडर्ड का पता चलता है। अब अगर मिट्टी के घर बने हैं तो उसका मतलब वो एक गरीब एरिया का होगा, ठीक है, जहाँ पे पैसे की उपलब्धता कम होगी। वहीं अगर वो जो निर्माण हुआ है वो पक्के मकानों का निर्माण हुआ है या बहुत ही आर्टिफिस, बहुत ही आर्टिफैक्ट यानी बहुत सजावटी मकान है, बहुत सजाया गया है उनको, काफ़ी मेहनत की गई है, लेबर लगा है उनमें, तो इसका मतलब वो मकान किसका होगा, किसी राजा का या किसी बड़े इंसान का होगा, हो सकता है, ठीक है। तो मकान देखकर भी पता चलता है कि किसी इंसान का जिसका भी मकान था उसका लिविंग स्टैंडर्ड क्या था। डाइवर्स ऑक्यूपेशंस, लोगों के डाइवर्स ऑक्यूपेशन के बारे में भी पता चलता है कि कैसे अलग-अलग तरीके के ऑक्यूपेशन थे लोगों के। For example, the past had a range of occupations, each with unique role and contribution. ठीक है, पास्ट में यानी एंशिएंट इंडिया में या एंशिएंट वर्ल्ड में बहुत खास तरह के ऑक्यूपेशन जैसे होते थे। जैसे कि अभी आप यहाँ पिक्चर देख रहे हैं, इसमें देखिए एक व्यक्ति किसान है जो कि जानवरों को पाल रहा है, ठीक है। फिर यहाँ नाव बनी हुई है, यानी कि नाव का काम करता है। फिर यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक आदमी जिसके कि पाँव में पड़े हुए हैं कुछ लोग, यानी कि ये क्या होगा, पुजारी होगा, ठीक है। ऐसे यहाँ पे देखिए खेती किसानी का काम चल रहा है, तो ये फार्मिंग का काम है। तो ये कुछ खास तरह के ऑक्यूपेशन थे पास्ट में, तो वो भी हमें जानकारी मिलती है इतिहास को पढ़ के, हिस्ट्री को पढ़ के कि किस किस तरह के ऑक्यूपेशन हुआ करते थे पहले, ठीक है। Explore the lives of hunters, herders, farmers, rulers, merchant, priest, craftsman, artist, artist, musician and scientist. तो ये सारे क्या है, ये इनके ऑक्यूपेशन अगर आप ध्यान से देखें, जैसे कि हंटर है, ठीक है, हर्डर्स है, ठीक है, फिर फार्मर है, रूलर्स है, रूलर मतलब राजा हो गए, मर्चेंट हैं व्यापारी, प्रीस्ट हैं जो पुजारी होते हैं, क्राफ्टमैन है जो कि शिल्पकार होते हैं, जो किसी चीज से ऐसे कोई किसी चीज को डिजाइनर चीज को बनाते हैं, जैसे मेटल का काम होता है बहुत सुंदर, ठीक है। तो आर्टिस्ट हैं, पेंटिंग करते हैं या चित्रकारी कर रहे हैं, ठीक है, म्यूजिशियन है, म्यूजिक, म्यूजिक का काम कर रहे हैं, साइंटिस्ट भी होते थे उस जमाने में, यानी कि जिनका काम था कुछ नई चीजों को खोजना, कुछ नई चीजों का पता लगाना, तो ये बहुत पढ़े लिखे लोग होते थे।
तो आज भी जो साइंटिस्ट होते हैं वो कौन है? वो पढ़े लिखे, बहुत ही ज़्यादा जो रिसर्च किया हुआ है, बहुत पढ़ा लिखा व्यक्ति साइंटिस्ट है। तो उस वक्त भी ऐसा ही था, उनको अपने ज़माने के बहुत सारी नॉलेज थी। चिल्ड्रेंस वर्ल्ड, अगर हम इतिहास को पढ़ेंगे तो हमें बच्चों के वर्ल्ड के बारे में भी जान को, जानने को मिलेगा कि बच्चे क्या करते थे उस वक्त। Discover the games and activities that entertain children in the past. तो आप डिस्कवर यानी देख सकते हैं, आपको पता चलेगा कि बच्चे उस वक्त क्या करते थे, क्या एक्टिविटीज करते थे, क्या गेम्स खेलते थे। Learn about the stories, play and songs that were the part of their upbringing. तो आपको उनकी स्टोरीज के बारे में पता चलेगा, उनके प्लेज के बारे में, सॉन्ग्स के बारे में पता चलेगा, जो कि उनको पालते हुए माता-पिता जिसका इस्तेमाल करते थे। जैसे स्टोरीज की हम बात करें तो आपने सुना होगा कि एक इंडिया में एक बहुत पॉपुलर बुक है पंचतंत्र, ठीक है। अब ये जो पंचतंत्र है, ये बुक एक पास्ट में लिखी गई एक बुक है, विष्णु शर्मा नाम के जो एक राइटर हुए हैं उन्होंने लिखी थी इस, तो और ये आज भी बहुत पॉपुलर है। लेकिन अगर हम इन बुक्स को पढ़ें, समझें, तो हमें ये समझ में आता है कि बच्चे किस तरह की कहानियां बच्चों को सुनाई जाती थी, किस तरह के उनको एग्जाम्पल दिए जाते थे, किस तरह की शिक्षा दी जाती थी उनको, शिक्षा का देने का तरीका क्या था। फॉर्मल स्कूल नहीं थे, जैसे आज स्कूल होते हैं वैसे स्कूल तो नहीं थे, तो फिर कैसे पढ़ाते थे उनको? उनको पढ़ाने के लिए लाइफ स्कूल का इस्तेमाल होता था, यानी कि जीवन के उनको अनुभवों को शेयर किया जाता था, उनसे उनको सिखाते थे उससे। अनअर्थिंग द पास्ट, अब ये सब कुछ जानने के लिए हमें पास्ट से इतना कुछ पता चले तो ये आसान काम नहीं है। ये नहीं कि हमें कोई भी आकर बता सकता है, इसके लिए हमें हिस्ट्री को निकालना पड़ेगा, अनअर्थ करना पड़ेगा। अर्थ मतलब होता है धरती और अनअर्थिंग मतलब होता है धरती से बाहर निकालना पड़ेगा। जो इतिहास है हमारा वो ज्यादातर धरती के अंदर दब गया है, धूल के अंदर दब गया। अभी ऐसा कैसे होता है? ऐसा ऐसे हो जाता है कि जैसे मान लीजिए कोई बिल्डिंग बनी और वो बिल्डिंग फिर कई सौ साल पुरानी हो गई और फिर वो टूट गई, और समय के साथ क्या होता है उस पर धूल उड़ के बैठती चली जाती है और फिर जो बिल्डिंग होती है वो धूल से दब जाती है। कई बार ऐसा भी हो जाता है कि जो एक बार वो बिल्डिंग गिर गई, उसके ऊपर धूल चढ़ गई, तो कुछ नया किसी को आइडिया आया, उसने उस जमीन का इस्तेमाल करना चाहा तो वहां पर कुछ नया कंस्ट्रक्ट कर दिया। अब वो जो पुरानी चीज थी वो बहुत नीचे चली गई, फिर उसको फिर खोद कर निकालने का काम रहेगा, तो उसी को प्रोसेस को बोलते हैं unearthing. Archaeological excavations help us unearth artifacts and evidence from the ancient time. तो आर्कियोलॉजिकल, ठीक है, आर्कियोलॉजिकल मतलब होता है कि जो आर्कियोलॉजी मतलब होता है यानी कि कोई पुरानी चीजों को निकालना, उनको अध्ययन करना।
तो पुरानी चीजों के अध्ययन करने को हम लोग बोलते हैं आर्कियोलॉजी। तो आर्कियोलॉजी एक्सकावेशन, एक्सकावेशन मतलब होता है उसका, उसको खोद कर या उसको किसी छिपी हुई चीज को बाहर निकालना। तो जब आर्कियोलॉजिकल एक्सकावेशन होता है तो जो बहुत सारे आर्टिफैक्ट्स बाहर निकलते हैं। आर्टिफैक्ट जैसे आप इमेज में देख पा रहे हैं, देख पा रहे होंगे, ये सब जो सामान निकल रहा है ये सब क्या कहलाता है, आर्टिफैक्ट्स, ठीक है, ये आर्टिफैक्ट कहलाता है। तो और ये जो आर्टिफैक्ट है यही एक तरह का एविडेंस है। एविडेंस का मतलब होता है प्रमाण, सबूत। तो एक तरह का ये सबूत है कि जो एंशिएंट टाइम में जो लाइफ थी वो कैसी थी। अब जैसे एग्जांपल, अगर हमें एक बर्तन मिला, मान लीजिए हमें अर्थ, ये जो मिट्टी का बना हुआ बर्तन मिला और उस बर्तन में हमें चावल मिल गए, ठीक है, तो हमें ये क्या पता चलेगा? और अगर किसी तरीके से हमने स्टडी करके ये पता लगा लिया कि चावल पके हुए थे, ठीक, तो हमें अब क्या-क्या पता चलेगा? अब चावल थे और वो पके हुए थे, इसका मतलब आग की खोज हो चुकी थी, ठीक है, एक बात प-, पका, प-, एक बात पता चली। इसके बाद अब चावल थे तो इसका मतलब चावल उगाया भी जाता होगा। अब जब चावल उगाया जा रहा है तो इसका मतलब कृषि यानी कि खेती करना जानते थे वो लोग। अब ये देखेंगे कि ये जो एरिया था, क्या ये पानी वाला एरिया था? अगर पानी वाला एरिया था तो हो सकता हो कि चावल की जो खेती होती है उसमें बारिश का पानी इस्तेमाल होता हो। लेकिन अगर ये बहुत पानी वाला एरिया नहीं था तो इसका मतलब यहाँ पानी कैसे आता था, क्योंकि चावल तो उगाने में पानी चाहिए। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर ये लोग पानी भी लाना जानते थे दूर के एरिया से, ठीक है। तो ये सारी बातें पता चल गई हमको सिर्फ ये बात स्टडी करके कि एक हमें बर्तन मिला और बर्तन में चावल मिला, इतनी बातें हमें पता चलने लगी, ठीक है। तो ऐसे हमें क्या करना पड़ता है, जो भी आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशंस होते हैं इसके आधार पर हम बहुत सारे एविडेंस निकालते हैं और उनका एविडेंस के तौर पे यूज भी करते हैं, ठीक है। Researchers use various scientific technique to analyse findings and draw conclusion. तो अभी मैंने जैसे, जैसे कि आपको एक एग्जांपल बताया कि किस तरीके से हमने एक, एक चीज खोजी, क्या खोजा कि एक बर्तन मिला उसमें चावल मिला। अब उसके हिसाब से हमने बहुत सारा कंक्लूजन निकाल दिया, निष्कर्ष निकाल दिया। अच्छा ये होता है तो इसका मतलब ये भी होता होगा, ये होता है तो इसका मतलब ये भी होता होगा। अंडरस्टैंडिंग एंशिएंट कल्चर, तो अब हम लोग एंशिएंट कल्चर को भी समझ सकते हैं हिस्ट्री की मदद से। <coughs> जैसे कि अगर हम लोग एविडेंस को देखें, जो आर्कियोलॉजिकल जो भी चीज हमें मिल रही है उसको हम लोग समझने की कोशिश करें तो हम ये समझ सकते हैं कि किस तरह का रिलीजियस प्रैक्टिस और किस तरह की पूजा पाठ होती रही होगी उस जमाने में।
उस टाइम में। जैसे कि आप सभी जानते हैं, आप सभी ने पिरामिड्स का नाम सुना होगा, ठीक है। तो पिरामिड क्या है, पिरामिड का एक्चुअल यूज क्या है, ये स-, अभी तो बहुत क्लियर समझ में नहीं आया है, लेकिन ये बात समझ में आई है कि कुछ जो महान राजा हुआ करते थे उनकी बॉडी को पिरामिड में हम लोग रखते थे, यानी कि पिरामिड का इस्तेमाल एक टूम्ब की तरह, एक मकबरे की तरह होता था या कब्र की तरह होता था, ठीक है। अब इन चीजों का स्टडी करके हम लोग ये समझ सकते हैं कि वहां के जो रिलीजियस धर्म थे और किस तरह के रीति रिवाज को फॉलो किया जाता था। Gain insight into the belief system and the role of religion in their life. साथ ही हमको ये भी समझ में आता है कि उनके जीवन में रिलीजन का कितना रोल था। जैसे कुछ देश ऐसे, ऐसे होते हैं जहां पे रिलीजन का बहुत ज्यादा रोल होता है, वो बिना रिलीजन के कोई काम करते ही नहीं है। वहीं कुछ देश ऐसे भी होते हैं जहां रिलीजन का रोल तो होता है लेकिन वो बहुत कम होता है, यानी कि वो मेनली जो काम है वो बिना रिलीजियस चीजों के भी कर सकते हैं, पूजा पाठ के बिना भी काम कर सकते हैं। लेकिन बहुत से देश ऐसे होते हैं जहां पर कि हर अच्छे काम में या हर नए काम में पूजा पाठ होती है। तो इस तरह से हम ये समझ सकते थे कि किसी जगह पर जो बिलीफ है, जो उनकी विश्वास है, वो क्या है, किसमें वो विश्वास करते थे, किस भगवान को मानते थे, क्या पूजा पाठ तरीका था, इन चीजों को भी हम लोग अध्ययन कर सकते हैं। कनेक्टिंग विद द पास्ट, साथ ही साथ हिस्ट्री को स्टडी करके हम लोग पास्ट से कनेक्ट भी कर सकते हैं। जैसे <clears throat> studying history allows us to connect with our roots and understand our shared human heritage. तो हिस्ट्री पढ़कर हमें अपने जड़ों से जुड़ने का मौका मिलता है। जड़ों से जुड़ने का मतलब ये हुआ कि हम प्राचीन लोगों से भी जुड़ पाते हैं जो कि हमारे ही देश के, हमारे ही समाज के लोग रहे होंगे। फॉर एग्जाम्पल, आपने कभी देखा नहीं है इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोगों को, लेकिन जब हमने पढ़ा उनके बारे में तो हमें ये बात पता चली, अच्छा हमारा देश जो है जिस तरीके से आज दिख रहा है हमेशा से वैसा ही नहीं रहा है, बल्कि कुछ बहुत प्रारंभिक लोग थे, शुरुआती लोग थे जिन्होंने हमारे देश की शुरुआत की होगी और उन लोगों ने हमें, हमारे देश को बहुत आगे ले जाने में हेल्प की है, उनका कुछ ना कुछ योगदान रहा है। तो इस तरीके से हमें पता चलता है कि हमारा जो यहाँ बसावट है या हमारा जो समाज है, सोसाइटी है, वो दो चार सालों का नहीं है बल्कि हजारों साल पुराना है। By learning from the past we can make informed decisions for the future. और सबसे बड़ी बात यह कि अगर हम लोग पास्ट को स्टडी करेंगे अच्छे से तो उनकी गलतियों को समझ सकते हैं और उन गलतियों को दोहराने से बच सकते हैं। For example, Indus valley civilization आज के समय में नहीं है, वो खत्म हो चुकी है। तो ये एक बहुत बड़ा रहस्य है कि आखिर वो एक्चुअली में खत्म कैसे हुई, और उसके बहुत सारे कारण समझ में आते हैं, लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट कारण जो रिसर्चर्स को मिल रहा है वो ये है क्लाइमेटिक चेंज।
उनको ऐसा लगता है कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग थे वो लोग क्लाइमेट चेंज को रोक नहीं पाए। किसी कारण से क्लाइमेट चेंज बहुत तेजी से होता चला गया और इस कारण वो लोग उसके हिसाब से एडजस्ट नहीं कर पाए और इस क्लाइमेट चेंज को वो रोकने में नाकाम रहे। और क्लाइमेट चेंज के कारण उनका जीवन इतना बुरी तरीके से प्रभावित हो गया कि अंततः वो सारे लोग लुप्त हो गए, वो गायब हो गए। अब हमें इस बात को बहुत अच्छे से समझना होगा कि हम इस तरह के क्लाइमेट चेंज को होने से रोकें ताकि हमारा समाज, हमारी सोसाइटी लुप्त न, न हो जाए। तो इस तरीके से हम पास्ट का अध्ययन करके उसकी गलतियों को भी अवॉइड कर सकते हैं। Life along the bank of river Narmada. तो अब आइए हम लोग रिवर नर्मदा के बारे में पढ़ते हैं कि रिवर नर्मदा के किनारे किस तरीके से जीवन के प्रारंभ हुआ, उसने किस तरीके से जीवन को सपोर्ट किया। अच्छा, आप एक बात ये भी पढ़ेंगे कि अधिकतर जो प्राचीन सिविलाइजेशन है, जो पुराने समाज रहे हैं, वो किसी न किसी नदी के आसपास ही रहे हैं और उनका जो नाम है जरूर किसी न किसी नदी से ही जुड़ा हुआ है। ऐसा इसलिए आप सभी समझ सकते हैं इस बात को कि इंसान के जीने के लिए पानी बहुत आवश्यक है। तो चाहे वो किसी भी तरह का हो, वो वेजिटेरियन हो, नॉन वेजिटेरियन हो, पानी तो उसके लिए बहुत आवश्यक है। इस कारण से उसका जो जीवन चक्र है वो न किसी न किसी नदी से जुड़ा रहता है। The river Narmada, a significant water body in the India, had been home to the human settlements for hundreds of thousands of years. तो जो रिवर नर्मदा है उसके आसपास के एरिया में मनुष्य का जो बसेरा रहा है हजारों सालों से रहा है। Let us explore the lives of some of the earliest inhabitants who lived along the banks of Narmada. आइए हम लोग कुछ सबसे प्राचीन लोगों के जीवन को समझते हैं जो नर्मदा के किनारे जिन्होंने अपना जीवन शुरू किया। स्किल्ड गैदरर्स, बहुत ही स्किल्ड गैदरर्स होते हैं। अब स्किल्ड का मतलब क्या होता है? स्किल्ड का मतलब ये होता है जो किसी काम को बहुत अच्छे से कर दे उसको बोलते हैं स्किल्ड। ठीक है, यानी वो उस किसी काम को बहुत अच्छे से करना जानता है। और गैदरर क्या होता है? गैदरर का मतलब होता है इकट्ठा करने वाला। तो जो प्रारंभिक लोग थे, जो शुरुआती मनुष्य था, वो केवल इकट्ठा करता था। इकट्ठा करने का मतलब क्या हुआ? अगर फलों पर, अगर पेड़ों पर फल लग रहे हैं तो वो उनको तोड़कर खाता था। उसको ना उगाने आता था, उसको ना शिकार करने आता था। उसको बस इतना पता था कि जंगल में अगर फल हो रहे हैं तो हम उसे तोड़कर खा सकते हैं। वो इन फलों को खाता था और इससे अपना पेट भरता था, अपना जीवन चलाता था। अगर कहीं कुछ जमीन पे उग गया तो उसको तोड़ के खा लेता था, पेड़ों पे उग गया तो उसको तोड़ के खा लेता था। तो उसका जो भी जीवन था वो कैसा था? वो एक गैदरर का था, जिसका काम है इकट्ठा करना। तो न वो कुछ उत्पादन कर सकता था, न वो कुछ उगा सकता था, न वो खेती कर सकता था, न वो कुछ धरती से निकाल सकता था, केवल वो इकट्ठा करने का काम करता था और यही उसको आता था। <clears throat> आप यहाँ पिक्चर में देख रहे हैं कि एक बच्चा एक टोकरी पकड़े हुए और उसकी मदर है, चाहे जो भी पूरा परिवार जमीन से उठाकर चीजों को इकट्ठा कर रहे हैं और उसे खा रहे हैं। तो बस यही जीवन था। These early settlers were the skilled gatherers. They rely on the rich resources of surrounding forest for their subsistence. तो अपने जीवित रहने के लिए जो भी आसपास के जंगल थे उनके रिसोर्स पर उनसे जो सामान मिलता था उसी पर वो रिलाई करते थे, उसी पर उनका जीवन चलता था। They had an in-depth knowledge of the diverse plant life and collected roots, fruits and other forest products to meet their dietary needs. अब वो जंगल के पास रह रहे हैं, जंगल में ही रह रहे हैं, पेड़ पौधों से ही सब कुछ इकट्ठा कर रहे हैं, तो उनको पेड़ पौधे के जीवन के बारे में बहुत सारी जानकारी थी और इसी जानकारी के आधार पर वो बिल्कुल सटीक तरीके से वो कभी फल को तो कभी जड़ों को तो पेड़ के अलग-अलग हिस्सों को उनको इकट्ठा करके उनका भोजन किया करते थे। हंटिंग फॉर सर्वाइवल। अब एक बार वो गैदरर हो गए, इसके बाद उन्होंने धीरे-धीरे हंटिंग करना सीख लिया। हंटिंग करने का मतलब होता है शिकार करना। अब हंटिंग करना और गैदरिंग करने का मेन फर्क क्या है, आप इसको समझिए। गैदरिंग करने का मतलब है कि जब पेड़ पर फल आएंगे तभी आप जाकर उनको इकट्ठा कर सकते हैं, और हंटिंग करने का मतलब या शिकार करने का मतलब है कि जब आपको भूख लगेगी आप तब जाके जानवर मारकर खा सकते हैं। तो एक लेवल ऑफ आजादी है हंटिंग करने में, शिकार करने में एक तरह की आजादी है। और गैदरर में क्या है, गैदरर में एक तरह का आप डिपेंडेंट है, उस पर निर्भर हैं किसी न किसी चीज पर, पेड़ पर या किसी दूसरे पौधे पर, कि जब उसमें फल आएंगे, जब उसकी पत्तियां आएंगी, जब उसके फल गिरेंगे तब हम उसे इकट्ठा करके खाएंगे। लेकिन हंटर में क्या है, हंटर के पास आजादी, आजादी क्या है, जब भी उसे भूख लगेगी वो जाकर शिकार कर कर अपना भोजन भर, पेट भर लेगा, उसे अपना भोजन मिल जाएगा। तो हंटिंग जो है एक नेक्स्ट लेवल है इंसान के जीवित रहने का। In addition to the gathering, hunting played a crucial role in their lives. Gathering के साथ साथ हंटिंग ने भी उनके जीवन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल, क्रूशियल का मतलब वो इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट रोल निभाया है। They honed their hunting skill to capture animals for food and other essential resources. तो जानवरों को पकड़ने के लिए, जानवरों को शिकार करने के लिए उन्होंने अपने हंटिंग स्किल्स, हंटिंग स्किल्स को और शार्प किया, बेहतर किया। यानी कि इससे उन्होंने जानवरों को शिकार करना सीखा। एक तो जानवरों को शिकार करना सीखा, दूसरा बेहतर हथियार भी बनाए जिससे वो और ज्यादा शिकार कर पाए। Ancient agriculture developments in India. India में प्राचीन एंशिएंट जो एग्रीकल्चर डेवलपमेंट है वो कैसे हुआ, ये देखते हैं उसको।
Agriculture played a crucial role in shaping human civilization in ancient India. Ancient India में जो एग्रीकल्चर उसने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, जो भी ह्यूमन सिविलाइजेशन है, मनुष्य का जो समाज है उसको आकार देने में। यानी जो समाज आपको दिख रहा है, जैसी सोसाइटी आपको दिख रही है, जैसा सिविलाइजेशन आपको दिख रहा है, इसमें एग्रीकल्चर का रोल, इसको बनाने में एग्रीकल्चर का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। Let us explore some of the key regions where the agriculture first developed. तो आइए हम लोग समझते हैं कुछ ऐसे एरियाज को जहां एग्रीकल्चर सबसे पहले डेवलप्ड हुआ। Suleiman and Kirthar hills. Suleiman और किरथार हिल हिमालय जो हिल्स है वेस्टर्न रीजन में, उसका पार्ट है। ये एक्चुअली पार्ट जो है अब पाकिस्तान में आता है, अब ये हिंदुस्तान का पार्ट आप नहीं कह सकते, लेकिन वो एरिया कभी हिंदुस्तान में हुआ करता था। बंटवारे से पहले आपने सुना होगा इंडिया का जब आज़ादी मिली 1947 में, उस वक्त जो है भारत का हिंदुस्तान का दो हिस्से में, भारत और पाकिस्तान के रूप में बंटवारा कर दिया गया। उससे पहले ये हिस्सा जो है वो इंडिया में ही आता था। तो सुलेमान एंड किरथार हिल के बारे में समझते हैं कि यहाँ पर हिस्ट्री का डेवलप, यहाँ पर एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट कैसा हुआ और सबसे पहले कैसे हुआ। The Suleiman and Kirthar hills located in the north west of India were among the first area were among the first areas where the people started culture cultivating crops. तो ये जो एरिया है वो इंडिया के नॉर्थ वेस्ट में, ठीक है। अगर आप देखें तो ये इंडियन इंडिया का यहाँ पे नॉर्थ और ये वेस्ट है, तो ये नॉर्थ वेस्ट रीजन है, ठीक है। तो यहाँ पर ही सबसे पहले कल्चरल जो है कल्टीवेटिंग क्रॉप्स यानी कि क्रॉप उगाने की जो प्रथा है, जो सिस्टम है, शुरू हुई। अब हम ये ऐसा कैसे कह सकते हैं कि सबसे पहले यही शुरू हुई होगी, क्योंकि जो भी अनाज मिले हैं अभी तक के पुराने जमाने के इतिहास में, सबसे अधिक पुराना यही मिला है। तो ऐसा माना जाता है कि इससे अधिक, इससे पहले कहीं पर भी क्रॉप उगाने का कुछ भी सिस्टम नहीं हुआ होगा। Around 8000 years ago, women and men in this region began growing crops such as wheat and barley. लगभग 8000 साल पहले लोग यहाँ पर वीट और बार्ली उगाने लगे। तो आपको ये भी पता चलता है कि क्या सबसे पहले कौन सा क्रॉप उगाया गया था, वीट और बार्ली। ये सबसे पुराने क्रॉप्स में से थे।
किस एरिया में सबसे पहले उगा? वो था सुलेमान और किरथार हिल्स के पास। लगभग कितने साल पहले? लगभग 8000 साल पहले। Villages emerged as people settled down to practice agriculture and they also started rearing animals like sheep, goat and cattle. अब एक बात समझिए, जब तक वो गैदरर थे तब तक वो एक जगह से दूसरी जगह घूम रहे थे, मौसम के अनुसार वो कहीं पहुँचते थे और वहाँ पर वो फलों को इकट्ठा करते थे, जड़ी को, जड़ों को इकट्ठा करते थे, पेड़ पौधों को इकट्ठा करते थे और उसको खाते थे, अपना काम चलाते थे। इसके बाद जब वो हंटर हो गए तब शिकार करने के लिए वो एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। मान लो एक जगह बस कर वो शिकार कुछ दिन रुक कर वो, मान लो एक जगह वो कुछ दिन रुक कर शिकार कर रहे हैं, लेकिन फिर वहाँ जानवर कम हो जाते, फिर वो नई जगह जाते। तो गैदरर के तौर पर भी वो वंडरर थे, घूमने वाले थे जो एक जगह से दूसरी जगह जा रहे थे, और हंटर के तौर पर भी वो घूमने वाले थे जो एक जगह से दूसरी जगह पर जा रहे थे। लेकिन जब उन्होंने एग्रीकल्चर सीखा तब जो है कहानी थोड़ी बदलने लगी। अब एग्रीकल्चर एक दिन या दो दिन में होता नहीं है। अगर कोई बीज बोता है तो वो एक या दो दिन में बड़ा नहीं हो जाता है, उसको कई महीने लगते हैं। तो इसका मतलब जब लोगों ने एग्रीकल्चर शुरू किया तो उनको ज़रूरत थी कि वो एक ही जगह पर टिक कर कई महीनों तक रहें। तो अब जो है वहाँ वो क्या हुआ, वहाँ पर वो एक जगह पर टिक कर रहने लगे और एक साथ बहुत सारे लोग रहते थे। तो इससे क्या हुआ, अब धीरे धीरे सबसे पुराने, सबसे पहले गांव का उदय होने लगा, क्योंकि जब उन्हें अनाज उगाना था तो उन्हें एक जगह पर इकट्ठा होने की जरूरत पड़ती थी, सेटल होने की जरूरत, सेटल डाउन करते थे वो, ठीक है। और सेटल डाउन होने की वजह से क्या हुआ कि गांव बनना शुरू हो गए। तो अब आप देख रहे हैं कि एग्रीकल्चर कितना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एग्रीकल्चर की वजह से ही गांवों का उदय हुआ, गांव बनने लगे। साथ ही साथ अब जब वो एग्रीकल्चर करते थे तो वो साथ में एनिमल्स भी पालने लगे, रियरिंग एनिमल भी शुरू हो गया, जैसे शीप, गोट और कैटल्स, इस तरह के जानवर, जैसे गाय भैंस, ठीक है। तो इस तरह के जानवर को वो पालने लगे जिनका कि उपयोग वो खेती में कर सकते थे। तो इस तरीके से एग्रीकल्चर ने उनके जीवन को बदलना शुरू किया। गारो हिल्स एंड विंध्यास। अब गारो हिल्स और विंध्यास में क्या होता था? Moving to the north east we find the Garo Hills and the Vindhyas in the central India where agriculture also took root. तो अब हमने देखा, अभी तक हमने देख रहे थे किसमें, सुलेमान और किरथार रेंजेस के आसपास, जो कि इंडिया के नॉर्थ वेस्ट में है। लेकिन अगर हम नॉर्थ ईस्ट में पहुँचे तो वहाँ पर मेघालय, जो कि जिसे आप बोलते हैं मेघालय स्टेट के आसपास हमें गारो हिल्स मिलेंगे। और साथ ही मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश यूपी के बीच में हमें मिलेगा मध्य प्रदेश और यूपी के बीच में हमें मिलेगा विंध्यास, सेंट्रल इंडिया, ठीक है, विंध्यास। तो इन एरियाज में भी एग्रीकल्चर ने जड़ें जमाना शुरू कर दी थी, यानी लोग एग्रीकल्चर थोड़ा बहुत शुरू कर दिए थे। तो यहाँ से भी स्टार्टिंग एग्रीकल्चर के बहुत सबूत मिलते हैं। These regions witness the transition from nomadic lifestyle to settled farming communities. तो ये जो रीजन्स है, ये जो रीजन मतलब कौन-कौन से, जैसे कि मैंने बताया, तो ये जो रीजन्स है, अब ये जो रीजन मतलब कौन-कौन से जो मैंने बताया अभी, जैसे कि नॉर्थ वेस्ट में सुलेमान और किरथार, फिर गारो हिल्स जो कि नॉर्थ ईस्ट में है, उसके बाद विंध्यास, ठीक है, जो सेंट्रल इंडिया में है। अब ये जो एरियाज हैं इनमें हमको क्या दिखने को मिला, ट्रांजिशन। ट्रांजिशन का मतलब होता है चेंज, ठीक है, बदलाव। तो चेंज फ्रॉम नोमैडिक, नोमैडिक मतलब घूमना, टू सेटल्ड लाइफ, सेटल मतलब एक जगह पे टिक जाना, ठीक है। तो हमने देखा कि इन एरियाज में जो जीवन, तो जो लाइफ स्टाइल था वो नोमैडिक, घूमने वाले से टिकने वाला हो गया। घूमने वाले कौन कौन होते हैं, नोमैडिक कौन कौन होते हैं, नोमैडिक होते हैं मेनली। घूमने वाले कौन होते हैं, नोमैडिक कौन होते हैं, तो नोमैडिक कौन होते हैं, नोमैडिक मेनली होते हैं हंटर और गैदरर। ये दोनों ही क्या करते हैं, घूमते रहते हैं एक जगह दूसरी जगह पे। और सेटल्ड कौन होता है, सेटल्ड वो लोग होते हैं जो कि एग्रीकल्चर करते हैं, वो एक जगह पर फिक्स हो जाते हैं, ठीक है। तो एक तरीके से हंटिंग और गैदरिंग से नो एग्रीकल्चर की तरफ ट्रांजिशन हुआ, चेंज हुआ, या नोमैडिक से सेटल्ड की तरफ चेंज हुआ, ठीक है। तो ये सब हो रहा था। The advent of rice culture. अब राइस कल्चर कैसे आया? राइस मतलब जो चावल उगाना। अभी हमने किसकी बात सुनी है? हमने बार्ली और व्हीट की बात सुनी है। अब राइस कल्चर कैसे आया? To the north of the Vindhyas the cultivation of rice began in ancient time. तो इंडिया विंध्यास के नॉर्थ में, अभी हमने विंध्यास पढ़ा, तो विंध्यास किस किस स्टेट के बॉर्डर पर है? नॉर्थ में उसके उत्तर प्रदेश और साउथ में है विंध्यास के मध्य प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के बॉर्डर पर सेंट्रल इंडिया में विंध्यास है। तो विंध्यास के नॉर्थ यानी उत्तर प्रदेश की तरफ जहां पर कौन सी नदी बहती है? गंगा नदी बहती है, ठीक है। तो विंध्यास के नॉर्थ में राइस का कल्टीवेशन शुरू हुआ। Rice played a vital role in shaping the food culture of the region. और ये जो रीजन है जिसमें कि राइस का कल्टीवेशन शुरू हुआ, यहाँ पर राइस बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गई। स्टेपल क्रॉप मतलब क्या होता है? सबसे इंपॉर्टेंट क्रॉप। तो ये एक सबसे इंपॉर्टेंट क्रॉप हो गई, लोग यहाँ पे राइस बहुत ज्यादा खाने लगे। एग्रीकल्चर इनोवेशंस, और समय के साथ साथ कुछ ना कुछ एग्रीकल्चर इनोवेशन भी हुए। इनोवेशन का मतलब होता है नवाचार।
और नवाचार का मतलब होता है कुछ नया बनाना, ठीक है। तो इनोवेशन होने लगा टेक्निक्स में, एग्रीकल्चर टेक्निक में नए नए टेक्निक आने लगी, लोग नए नए तरीके इस्तेमाल करने लगे, कोई पानी देता, कोई उसका टाइमिंग बदलता, अलग अलग चीज़ों को इस्तेमाल होने लगा, जिससे कि बेहतर क्रॉप, धीरे धीरे क्रॉप्स जो है वो बेहतर हो गई। Their agriculture knowledge and practices spread and laid the foundation for later agricultural development. तो बार बार कोशिश करने से, गलतियां करने से, उसमें सुधार करने से धीरे धीरे इनका एग्रीकल्चर का नॉलेज बेहतर होता चला गया और इसी कारण से आगे चलकर उनको एग्रीकल्चर में बहुत सुधार करने में मदद मिली। इम्पैक्ट ऑन सिविलाइजेशन, तो हम लोग देखते हैं कि अब इन चीज़ों का सिविलाइजेशन के ऊपर यानी सभ्यता के विकास के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा। इम्पैक्ट का मतलब होता है प्रभाव, तो सभ्यता के विकास के ऊपर, सभ्यता के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा इन चीजों का, किन चीजों का? कल्टीवेशन यानी कि एग्री के, एग्री, एग्रीकल्चर के डेवलपमेंट का। तो पहले हमने देखा कि ह्यूमन किस फेज में था, पहले वो गैदरर था, ठीक है, यानी कि वो इकट्ठा करने का काम करता था, पूरी तरीके से नेचर के ऊपर डिपेंडेंट था। इसके बाद वो क्या करे, हंटर हो गया। अब उसने कुछ खुद करना सीखा, क्या करना सीखा, शिकार करना सीखा। अब उसे जब भूख लगेगी तब वो जाके शिकार करके जानवरों को उनका भोजन कर सकता था, उनको भोजन के रूप में ले सकता था, इस्तेमाल कर सकता था। इसके बाद आया उसका फेज एग्रीकल्चर का, ठीक है। हंटर के बाद वो क्या बना, एग्री एग्रीकल्चर वाला, एग्रीग्रेरियन बना। इसमें क्या किया, इसमें अब वो अनाज को उगा सकता था, और उगाने का मतलब एक और मतलब है, इसका मतलब है भंडारण, यानी इकट्ठा कर सकता था, ठीक है। तो अब आप देख रहे हैं, पहले गैदरर था, बिल्कुल पूरी तरीके से नेचर के ऊपर डिपेंडेंट था, नेचर जब उसको भोजन देती तभी वो भोजन कर पाता। फिर क्या हुआ, हंटर था, हंटर में वो थोड़ा सा नेचर से लड़ना सीख लिया, उसने अब जानवरों को मारना सीख लिया। लेकिन अभी भी एक मुश्किल क्या थी, उसे हर बार, यानी कि जब भी उसे भूख लगती तो उसे हर बार जानवर को मारना पड़ता, तब वो जाकर उसको उसके भोजन के रूप में उसको वो इस्तेमाल कर पाता था, ठीक है। तो लेकिन अभी पहले से स्थिति बेहतर हुई थी, लेकिन अभी बहुत ज्यादा बेहतर भी नहीं हुई थी। इसके बाद उसने एग्रीकल्चर सीखा। अब एग्रीकल्चर में बहुत बड़ा बदलाव आ गया, क्योंकि अब वो अनाज को इकट्ठा कर सकता था, इकट्ठा करके रख सकता था, और जब उसे जरूरत हो तो होती तब वो उसका सेवन करता, तब वो उसे खाता, ठीक है। तो इस तरीके से एग्रीकल्चर करने में वो ज्यादा स्मार्ट हो गया, स्मार्टनेस आई।
पहले गैदरर था और स्मार्ट हुआ, हंटर बना और ज्यादा स्मार्ट हुआ, तब वो एग्रीकल्चर करना सीखा। The shift from hunting gathering to settled agriculture revolutionized human societies. तो हंटिंग गैदरिंग, हंटिंग गैदरिंग से जो शिफ्ट हुआ किस पर, एग्रीकल्चर पर, उसने रिवोल्यूशनाइज्ड कर दिया, पूरा क्रांति ला दी, बहुत बड़ा परिवर्तन आया, क्रांति ला दी बिल्कुल ह्यूमन सोसाइटी, इंसानी समाज को। ठीक है, तो शिफ्ट हुआ कहां से, एक हंटर, एक गैदरर्स का हंटर पर और हंटर से एग्रीकल्चर पे जो ये शिफ्ट हुआ ना, इससे पूरी जो धरती थी, पूरा जो इंसान था, उसमें एक क्रांति आ गई। क्या क्रांति आई? Stable food supply led to population growth. अभी तक क्या था, गैदरर था तो स्टेबल फूड, फूड नहीं था, यानी कि भोजन हमेशा मिलेगा इस बात की गारंटी नहीं थी। कभी भोजन रहता तो कभी नहीं रहता, कभी बहुत भोजन रहता तो कभी बिल्कुल कम हो जाता। किसी मौसम में खूब सारे फल हैं तो किसी मौसम में बिल्कुल फल नहीं है। ठीक है, इसके बाद क्या आया, इसके बाद हंटर आया, हंटर आया। हंटर में ज्यादा आजादी थी, ज्यादा डिपेंडेंट था, जब उसे भूख लगती तब वो भोजन पा सकता था, लेकिन अभी भी वो भोजन को स्टोर नहीं कर सकता था। तो इसमें भी अभी उतना ज्यादा स्टेबल फूड सप्लाई नहीं था, ये बात पक्की नहीं थी कि जानवर मिलेगा ही मिलेगा, हर बार शिकार करने जाएंगे तो जानवर मिल ही जाएगा और मिल भी गया तो हम उसे मार पाएंगे, इस बात की कोई गारंटी नहीं थी। लेकिन एग्रीकल्चर जब वो करने लगा तब बहुत बड़ी गारंटी ये आई कि फूड स्टेबल मिलने लगा, हमेशा भोजन रहने लगा, अब वो भोजन को स्टोर कर सकता था, अपनी जरूरत के अनुसार उसका इस्तेमाल कर सकता था। इससे क्या हुआ कि पॉपुलेशन ग्रोथ होने लगा, जनसंख्या में वृद्धि होने लगी, खाने के लिए इंसान के पास खूब सारा अनाज आ गया, और जो खूब सारा अनाज आ गया तो इंसान की संख्या बहुत तेजी से बढ़ने लगी। ठीक है, क्योंकि अब उसे भोजन की कमी नहीं थी, हम जब चाहो तब भोजन मिल रहा था, जहां चाहो वहां भोजन उपलब्ध था, तो उसकी जनसंख्या बढ़ने लगी। और डेवलपमेंट ऑफ स्पेशलाइज्ड स्किल हो गया, स्पेशलाइज्ड स्किल, खास तौर पे स्किल, स्पेशल स्किल आने लगा। पहले आप देख रहे थे कि जब गैदरर था तो पूरे परिवार को मिल करके भोजन को इकट्ठा करना पड़ता था। जब हंटर हुआ तब भी पूरे परिवार के लोग, कबीले के लोग, सभी लोग जाके मिल के शिकार करते थे। लेकिन जब किसान का काम आया, एग्रीकल्चर आया, तब इसमें ऐसा नहीं था, इसमें मामला बदलने लगा। मामला कैसे बदला? मामला ऐसे बदला कि किसी इंसान का काम हो गया जानवर को पालना, किसी इंसान का काम हो गया बीज बोना, किसी इंसान को का-, काम हो गया अनाज को काटना। फिर कुछ कुछ लोग जो ऐसे भी हुए जो अनाज, जो फसल से अनाज निकालने का काम करते थे। तो अलग-अलग तरीके का स्किल होने लगा, स्पेशलाइज्ड, हर व्यक्ति अपने एक खास तरह के काम को सीखने लगा, अलग-अलग लोग अलग-अलग तरह के काम को सीखने लगे। इससे क्या हुआ, स्पेशलाइजेशन ऑफ स्किल हुआ।
और इससे क्या हुआ, कॉम्प्लेक्स सिविलाइजेशन का उदय हुआ। पहले क्या थे, सभी लोग हंटर थे तो सब बराबर थे, सभी लोग फिर गैदरर थे तो सब बराबर थे, लेकिन अब जब यहाँ पर स्किल में स्पेशलाइजेशन होने लगा तब सब लोग बराबर नहीं थे। किसी का स्किल बहुत इंपॉर्टेंट था और किसी का स्किल कम इंपॉर्टेंट था, लेस इंपॉर्टेंट। तो जिसका ज्यादा इंपॉर्टेंट था उसको, उसको क्या हुआ, उसको समाज में ज्यादा इज्जत मिलने लगी, जिसका लेस इंपॉर्टेंट था उसको कम इज्जत मिलने लगी। इससे जो समाज जो है कॉम्प्लेक्स बन गया, ऊंच नीच धीरे धीरे आ गई, ऊंच नीच आ गई, ठीक है। कुछ लोग ऊंच हो गए, ऊंचे माने जाने लगे, कुछ लोग नीचे माने जाने लगे, क्योंकि कुछ लोग के पास जमीन ज़्यादा हो गई, कुछ लोग के पास कुछ और चीज़ ज़्यादा हो गई। तो जो चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानी गई तो वो काम जो कर पाता था उसको ऊंचा माना जाने लगा, जो चीज़ कम इंपॉर्टेंट थी उस वो काम जो कर पा रहा था उसे नीचा माने जाने लगा। तो इस तरीके से समाज में ऊंच नीच आने लगी, कॉम्प्लेक्स सोसाइटी बन गई, स्पेशलाइजेशन हो गया। हर व्यक्ति एक ही तरह का काम नहीं कर रहा था, हर व्यक्ति अपनी क्षमता के अनुसार, अपनी इंटरेस्ट के अनुसार, रुचि के अनुसार अलग अलग तरह के काम को करने लगा, ठीक है। पॉपुलेशन ग्रोथ तेज होने लगी, जनसंख्या बढ़ने लगी। तो इस तरह के बहुत सारे बदलाव आए और ये सब कुछ कैसे हुआ, एग्रीकल्चर के आ जाने से। और सबसे बड़ा बदलाव क्या था, सेटल्ड ग्रोथ होने लगी, लोग बसने लगे, एक जगह बस गए। जब तक हंटर थे तब तक घूम रहे थे, जब तक गैदरर थे तब तक भी घूम रहे थे, लेकिन जब, जब वो एग्रीकल्चर करने लगे तब वो एक जगह पे सेटल होने लगे और इससे क्या बनने लगे, गांव। इससे गांवों का विकास हुआ और यही गांव आगे चलकर शहर बन-, बने, आगे चलकर डेवलप हुए और बड़े गांव बने और फिर बड़े गांव बन के कस्बा बना, कस्बा आगे चल के शहर बना। तो इसी तरीके से ये ग्रोथ शुरू हुई कहानी। और ये सब कुछ कहाँ शुरू हुई, एग्रीकल्चर के development. Stable food supply led to population growth, development of specialised skills and the rise of complex civilization, ठीक है। आर्कियोलॉजिकल एविडेंस, अब ये जो इतनी सारी बातें हम लोगों ने जानी है, इसका कोई एविडेंस भी है, कोई प्रमाण भी है? और जो प्रमाण सबसे अधिक माना गया है और जाना गया है वो कौन सा है? वो है आर्कियोलॉजिकल एविडेंस। तो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस का मतलब क्या है? वो सारा एविडेंस, वो सारा सबूत। एविडेंस का मतलब होता है सबूत। किसी बात को मानने के लिए सबूत होना चाहिए। हम कैसे माने कि आप सही बोल रहे हैं? हम कैसे माने कि कोई इंसान 4000 साल पहले, 8000 साल पहले भी जीवित था? हम कैसे माने? क्योंकि सबूत कहता है। सबूत क्या है? हमें उन लोगों के सामान मिले, बनाए गए बर्तन मिले, बनाए गए हथियार मिले जो कि 8000 साल पुराने, 7000 साल, 6000, 4000, 5000 साल पुराने हैं।
तो अभी अच्छा, एक बात और आपके मन में सवाल आता होगा कि इतने पुराना इस बात का पता कैसे चलता है? तो इसके लिए एक चीज होता है carbon dating system, carbon dating. और अगर आपको कार्बन डेटिंग के बारे में जानना है तो आप कमेंट कर कर जरूर बताइए मुझे कि आपको जानना है इस बारे में, तभी तो मैं इसका वीडियो बनाऊंगा। तो आप मुझे बताइए कि आपको कार्बन डेटिंग क्या होती है, वो कैसे काम करती है, इसके बारे में जानना है। तो फिर मैं इस कार्बन डेटिंग के ऊपर बनाऊंगा वीडियो और ये भी बताऊंगा कि कैसे कार्बन डेटिंग का यूज़ करके हम लोग पुरानी चीज़ों का हम लोग एज पता लगा सकते हैं। सिर्फ पुरानी चीज़ों का ही नहीं, मरे हुए जानवरों का भी हम लोग एज पता लगा सकते हैं कि कौन सा जानवर कितने लाख साल पहले या कितने साल पहले मरा है। तो आइए देखते हैं हम लोग इधर आर्कियोलॉजिकल एविडेंस, ऐसे एविडेंस जो कि खुदाई में मिले हो जमीन के, वो क्या कहते हैं। Archaeological excavations have unearthed evidence of early agriculture practices in these regions. तो जो रीजन्स आपको हम बताया नाम में अभी अभी कौन कौन से रीजन बताए, सबसे पहला जो रीजन आपको हमने बताया था वो था किरथार सुलेमान, ठीक है, सुलेमान रेंज का जो ये रीजन था, नॉर्थ, नॉर्थ वेस्ट इंडिया, ठीक है। दूसरा रीजन आपको मालूम पड़ा north east India, Garo hills के आसपास। तीसरा रीजन आपको मालूम पड़ा कौन सा, विंध्यास के नॉर्थ में, जहां पे चावल वाली बात हो रही है। तो ये जो रीजन्स हैं इनमें अर्ली एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस के सबूत मिले हैं कि बहुत शुरू शुरू में यहीं पर एग्रीकल्चर शुरू हुआ, इस बात के सबूत मिले। अभी तो पूरे इंडिया में, पूरे वर्ल्ड में प्रैक्टिस किया जाता है, लेकिन इनकी प्रारंभिक बात, प्रारंभिक शुरुआत यहीं से हुई, इस बात के बहुत सारे सबूत मिले हैं। Discoveries such as ancient tools, pottery and agricultural remnants provide insight into the lives of the early farmer. तो बहुत सारी डिस्कवरीज हुई हैं। कैसी डिस्कवरी? उस डिस्कवरी हमको क्या मिला है? एंशिएंट टूल मिले हैं, हथियार मिले हैं, औजार मिले हैं, पॉटरी बर्तन मिले हैं, एंड एग्रीकल्चरल रेमिनेंट, एग्रीकल्चर के बहुत सारे रेमिनेंट जैसे कि उसमें इस्तेमाल होने वाले औजार हैं, टूल हैं, ठीक है। इसके अलावा जो अनाज उगाए गए थे वो भी हैं, और भी बहुत छोटी मोटी चीज़ें जो एग्रीकल्चर में इस्तेमाल होती थी। तो इसे समझ में आने लगा अच्छा एग्रीकल्चर का काम होता था यहाँ पे, ठीक है। तो ये सब मिले हैं, इसीलिए हम कह सकते हैं कि इस एरियाज में एग्रीकल्चर प्रैक्टिस शुरू हो गई थी, ठीक। इंडस वैली सिविलाइजेशन, तो आइए हम लोग अब इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में जानते हैं। Approximately 4700 years ago, the Indus Valley Civilization flourished on the bank of river Indus and its tributary. तो लगभग 4700 साल पहले, आप कह सकते हैं 5000 लगभग साल पहले या 4500 साल पहले इंडस वैली सिविलाइजेशन फ्लरिश हुई, वो पनपी यहाँ पर, कहाँ पर? इंडस रिवर के बैंक में। तो आप फिर से देखिए एक रिवर का नाम आ गया, पहले किस रिवर का नाम आया था? नर्मदा रिवर।
पहले आया था नर्मदा रिवर का नाम, अब जो हमने और उसके बाद हमने देखा था विंध्यास के नॉर्थ में और गंगा रिवर के आसपास, ठीक है। और अब कौन सा रिवर आ गया? अब आ गया इंडस रिवर। अब इंडस रिवर का नाम आ गया। अब अब यहाँ मैप में जो रेड वाला रीजन है ये पूरा इंडस वैली सिविलाइजेशन आईवीसी का है, और ये देखिए इंडस रिवर है। तो इंडस रिवर के ही आसपास पूरे एरिया में ये सिविलाइजेशन पूरा फैला। ये cities like Harappa and Mohenjodaro were significant centers of this ancient civilization. इस एंशिएंट सिविलाइजेशन में कुछ इंपॉर्टेंट सिटीज भी थी, जैसे उनका नाम था क्या, हड़प्पा और मोहेंजोदारो। ये सब किस सिटी, ये सब सिटीज हैं कहाँ पाई जाती थी? ये इंडस वैली सिविलाइजेशन का जो एरिया है उसी में ये पाई जाती हैं। Cities along Ganges and tributaries, और देखिए और एक और नदी का नाम आया है सिटीज अलोंग गैंगेज और ट्रिब्यूटरीज। ट्रिब्यूटरीज का मतलब ये होता है जो नदियां आकर मिलती हैं किसी नदी में, जिसे हम लोग सहायक नदी के कहते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर ये गंगा बह रही है, ठीक है, और गंगा में एक यमुना आके मिल जाए या कोई और भी नदी आके मिल जाए, तो ये जो नदियां होंगी ये वाली, इनको हम लोग बोलेंगे ट्रिब्यूटरीज, ठीक है, ये कहलाएंगी ट्रिब्यूटरीज। अब ये तो मेन रिवर है, ये वाली साइड वाली नदियां क्या कहलाती जो मिलती हैं वो ट्रिब्यूटरीज, ठीक है। Around 2500 years ago, various civilizations thrived on the bank of river Ganga. लगभग 2500 साल पहले बहुत सारे जो सिविलाइजेशंस हैं वो गंगा के किनारे पनपने लगे। And its tributaries and along the sea coast, और समुद्र के किनारे भी और इसके ट्रिब्यूटरीज के किनारे भी बहुत से नए नए सिविलाइजेशन निकलने लगे। The southern part of the Ganges known as the Magadha was a powerful kingdom in the ancient time. India जो गंगा रिवर है इसके साउथ में एक एरिया था जिसका नाम था मगध, और ये मगध बहुत ही पावरफुल एम्पायर हुआ है, साम्राज्य हुआ है पुराने समय में।
The challenges of travelling. आप सभी जानते हैं कि उस टाइम में ट्रैवल करना कितना मुश्किल था। मुश्किल इसलिए था क्योंकि न तो इस तरह की सुविधाएं थी, न तो इतने सारे व्हीकल्स थे, ट्रांस मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट थे, और न ही सड़कें थी। तो जो भी ट्रैवल होता था जंगलों से होता था, कई बार नदियों से होता था, और उसमें नेचुरल क्लाइमिटीज़ बहुत ज़्यादा होती थी। लोग परेशान हो जाया करते थे और कई बार उन्हें अपनी जान गंवानी पड़ती थी जंगली जानवरों के कारण या अन्य कारण से। तो उस वक्त ट्रैवल करना बहुत ही खतरनाक था। फिर भी लोग ट्रैवल करते थे, क्यों, कैसे, आइए समझते हैं। Despite the geographical obstacle like hills, mountains, deserts, rivers and seas, people travel from one place to another for various reasons. तो पहले तो बहुत सारे ऑब्स्टिकल्स थे, ऑब्स्टिकल मतलब रुकावटें, तो जैसे माउंटेन्स थे, डेजर्ट्स थे, रिवर्स थी, सी, सी था, तो ये सब आज भी है। लेकिन इन ऑब्स्टिकल्स के रहते हुए भी आज बहुत सारी सुविधाएं हैं, बहुत सारे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट बन गए हैं, हाईवे बन गए हैं, रोड बन गई है, इसके कारण ट्रैवलिंग आसान हो गई। लेकिन उस वक्त ऐसा कुछ भी नहीं था।
तो ये सब इतनी सारे ऑब्स्टिकल होते हुए भी लोग बहुत कई वजहों से ट्रैवल कर रहे थे। Travelling was challenging but not impossible and led to the exchange of ideas and cultural traditions. तो क्या वजह हो सकती है लोगों के ट्रैवल करने की? तो एक इंपॉर्टेंट वजह तो हो सकती है फूड का गैदर करना, यानी कि भोजन की तलाश। अब आप ध्यान दीजिए कि जब अब आप ध्यान दीजिए कि जब एग्रीकल्चर शुरू हुआ उससे पहले लोग फूड को कैसे कलेक्ट करते थे? लोग गैदरर थे, ठीक है, और लोग हंटर थे। तो हंटर यानी कि जो शिकार कर रहा है, गैदरर यानी कि जो कलेक्ट कर रहा है। अब वो एक जगह पर रुक कर अपने फूड को गैदर नहीं कर सकते थे, कारण कि हर किसी भी जगह पर ऐसा नहीं था जो कि हर सीजन में फूड अवेलेबल हो। कहीं में गर्मियों में फल आ रहे हैं, कोई फल ठंडियों में ज़्यादा आ रहा है, तो, तो ये प्रोसेस चलता रहता था। इसीलिए उनको अपनी ज़रूरत के हिसाब से एक जगह से दूसरी जगह जाना पड़ता था। दूसरी बात, जब वो हंटर थे तो भी उनको प्रॉब्लम ये थी कि अगर वो एक जगह के सारे जानवरों को मार कर उनका शिकार कर लेते थे तो वहाँ पे जानवरों की संख्या कम हो जाती थी। तो अब उन्हें नई जगह पर जाने की पड़ जाने की आवश्यकता होती थी जहाँ पर वो फिर से जानवरों को अच्छी संख्या में उनको जानवर मिल जाएंगे। तो इस कारण से उन्हें ट्रैवल करने पड़ते थे। दूसरा एक बड़ी वजह और हो सकती है ट्रैवल करने के लिए कि अगर जब एग्रीकल्चर शुरू हुआ, जब एग्रीकल्चर आ गया, तब तो वो सेटल्ड लाइफ जीने लगे, लेकिन उन्हें ट्रेड करने की आवश्यकता महसूस हुई। अगर एक जगह पे किसी एक तरह का अनाज हो रहा है और दूसरी जगह पे किसी दूसरे तरह का अनाज हो रहा है, तो वो चाहते थे कि वो इस चीज़ को, जो अनाज है, इनको एक्सचेंज करें, जिनके पास जिसका ज़्यादा है वो ले दूसरे को दे दे और बदले में कुछ ले ले, तो ट्रेड होने लगा। तो ये भी एक बड़ी रीज़न हुई जो है ट्रैवल करने की। तो इस तरह से कई वजह थी जिसके वजह से लोग एक दूसरे जगहों पर ट्रैवल किया करते थे। और एक बात ध्यान दीजिए कि ये बात ज़रूर है कि ट्रैवल पहले मुश्किल थी लेकिन इम्पॉसिबल नहीं थी। ट्रैवल फिर भी होता था, हाँ चैलेंजिंग ज़रूर था लेकिन होता था। और इस जो ट्रैवल होता था इसका परिणाम क्या निकलता था? इसका परिणाम ये था कि एक्सचेंज ऑफ आइडियाज़ होते थे, यानी एक जगह के लोग दूसरी जगह से अपने आइडियाज़ को शेयर करते थे और इस शेयरिंग के कारण ही लोगों की समझ ज़्यादा विकसित होने लगी। Finding out about the past, manuscripts. तो हम लोग पास्ट के बारे में पता कैसे करते हैं, फाइंड आउट कैसे करते हैं? तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है मैन्यूस्क्रिप्ट्स, हैंड रिटन ट्रेजर्स। तो इसको ट्रेजर कहा गया है। ट्रेजर का मतलब होता है खजाना। हैंड रिटन ट्रेजर यानी कि हाथों से लिखा गया खजाना। अब खजाना कहाँ क्यों कहा गया इसको? खजाना इसलिए कह रहे हैं क्योंकि पहली बात तो ये ज्ञान का भंडार है। इसमें बहुत सी ऐसी बातें लिखी हैं जो इंसान को समझने में सैकड़ों हजारों साल लगे हैं, तब इंसान ने उन चीज़ों को सीखा है, ठीक है। और दूसरी बात जो है, जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, वो कि इनके थ्रू, ये जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं, इनके थ्रू हमें पास्ट के बारे में जानने का मौका मिलता है। जैसे कि अगर लिखा हो कोई कहानी कि एक राजा था, और उसने अपनी प्रजा को दंड दे दिया, ठीक है। अगर ये हाथ से ऐसे लिख दिया गया तो इसका मतलब क्या हुआ कि उस ज़माने में राजा हुआ करते थे और वो लोगों को दंड भी देते थे और प्रजा उनकी बात को मानती थी। इतनी सारी बातें हमें पता चली। फिर हम राजा का नाम जान जाएंगे तो हम वो एरिया भी बता देंगे कि, कि किस एरिया में ऐसा होता था। तो ये जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं ये एक्चुअली हैंड रिटन ट्रेजर्स हैं, क्योंकि पहली बात तो ये इंसान के हजारों सैकड़ों साल का ज्ञान है। दूसरी बात, अभी भी हमारे लिए ज्ञान का स्रोत है, क्योंकि इसके जरिए हम पास्ट को जान सकते हैं। Manuscripts written by hand are a valuable source of historical information. तो मैन्यूस्क्रिप्ट्स जो कि हाथ से लिखे जाते हैं वो वैल्यूएबल सोर्स होते हैं, बहुत कीमती सोर्स है हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन के, जो पुराने ज़माने की जानकारी है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स का काम करते हैं। They were inscribed on palm leaves और the bank of the birch trees found in the Himalayas. या तो वो पाम के पेड़ के ऊपर लिखे गए होते हैं, या तो bark of the birch, birch का पेड़ होता है उसके जो है बार्क, बार्क मतलब जो छिलका होता है पेड़ों का, ठीक है, तो उस पर लिखे गए रहते हैं। तो ये यानी कि उस वक्त पेपर नहीं होता था, तो पेपर नहीं होता तो क्या होता था, पाम लीव्स पर लिख दिया या बर्च पे किसी पेड़ के बार्क पर लिख दिया। तो बर्च ट्री के बार, पार पर, बार्क पर हिमालयन रीजन में जहाँ पे ये पेड़ पाया जाता है वहाँ पर बाकी जो इंडिया में अधिकतर जगह पे ये पाम लीफ पर लिखे जाते थे। Preservation and subjects. Over time, many manuscripts were damaged, but some have been preserved in temples and monasteries. तो अब मैन्यूस्क्रिप्ट है, वो पेपर भी नहीं है एक तरीके से, और पत्तों पर लिखा गया तो ऑब्वियस बात है कि वो ख़राब हो जाएगा। तो समय के साथ साथ बहुत सारे मैन्यूस्क्रिप्ट डैमेज हो गए, लेकिन कुछ मैन्यूस्क्रिप्ट जो हैं वो मंदिरों में या मोनेस्ट्रीज में सुरक्षित हैं। अब मंदिरों में क्यों सुरक्षित हैं? क्योंकि मैं, जब वो मंदिरों में रखे जाते थे तो उसे जल्दी लोग टच नहीं करते थे, क्योंकि उसे क्या मानते थे, उसे मान सैक्रेड मानते थे कि उसकी पूजा होनी चाहिए। तो जब टच नहीं करते थे इससे वो जल्दी ख़राब नहीं होता था, क्योंकि पेपर ख़राब कब होता है, जब उसे बार बार टच किया जाता है। तो वो टच नहीं करते थे, तब वो सुरक्षित रहा आज तक। Manuscripts covered various subjects including religious belief, lives of kings, medicine, science, epics, poems and plays. तो अब मैन्यूस्क्रिप्ट्स में हमको किस किस तरह की जानकारी मिलती है या किस किस तरह की बातें उसमें लिखी होती थी, तो बहुत सारे सब्जेक्ट थे, जैसे कि रिलीजियस बिलीफ, लोगों के धर्म के बारे में लिखा हुआ है कि लोग क्या मानते थे, किसकी पूजा करते थे, कब पूजा करते थे। लाइव्स ऑफ किंग्स, राजाओं का जीवन कैसा था, वो कितने शान से रहते थे, उनके महल कैसे थे, ये सब जानकारी है। मेडिसिन्स, मेडिसिन के बारे में जानते थे, मेडिसिन के बारे में यानी कि जैसे बहुत इंसान ने अपने अनुभव से बहुत सारी मेडिसिन्स खोजी थी कि किन पौधों से, किन पेड़ पत्तों से किस तरह की बीमारियों का इलाज हो सकता है। तब उस तरह की, उस टाइम तो ये मॉडर्न मेडिसिन्स नहीं थी जैसा कि आज होती हैं, लेकिन उसकी जो समझ थी कि किन पत्तों से, किन चीज़ों से, किन किन चीज़ों का इस्तेमाल करके किन बीमारियों का इलाज कर सकते हैं, ये सब वो उसने काफ़ी हद तक सीख लिया था। तो ये सब लिखा रहता है। साइंस है, कैसे साइंस को यूज़ करना है डेली लाइफ में। एपिक्स के, एपिक्स के बारे में, एपिक मतलब बड़ी बड़ी कहानियाँ, लंबी लंबी महाभारत, रामायण, इस तरह की चीज़ें भी मैन्युस्क्रिप्ट में मिल जाती हैं। फिर पोयम है बहुत सारी, और प्लेज मिलते हैं, प्ले जिसमें कि राजा रानी कोई रोल कर रहा है, कोई इंसान का रोल कर रहा है, नाटक जिसको बोलते हैं। तो बहुत सारे प्लेज लिखे हुए हैं, इन प्लेज से भी हमें जो इतिहास के बारे में, हिस्ट्री के बारे में बहुत कुछ जानने को मिलता है। तो ये सभी कुछ ये मैन्युस्क्रिप्ट्स के रूप में प्रिजर्व्ड है। Inscriptions written on hard surfaces. तो अभी हमने मैन्युस्क्रिप्ट के बारे में देखा, जो कि क्या था, हाथ से लिखी गई इंफॉर्मेशन थी, या तो पाम ट्री के लीव्स पर या तो बर्च ट्री के बार्क पर, ठीक है। अब इंस्क्रिप्शंस की बात करते हैं। ये क्या होता है, ये ऐसी चीजें हैं जो कि हार्ड सरफेस पर लिखी गई हैं। अब हार्ड सरफेस पर हाथ से लिखना तो मुश्किल है, तो हो सकता है कोई टूल यूज किया गया हो, ठीक है। Inscriptions were writings on hard surface like stone या और मेटल। तो स्टोन या मेटल के सरफेस पर इस जो भी हार्ड सरफेस पे इंफॉर्मेशन लिखी जाती है उसको बोलते हैं inscription. Kings used inscriptions to communicate their orders and people recorded important events such as victories in battle. तो अधिकतर इंस्क्रिप्शंस का यूज कब होता था? जब किंग अपनी बात कहते थे किसी को, ठीक है, और ऑर्डर के रूप में कि भाई ये मेरी ऑर्डर है, इसको मानो, तो उसको इंस्क्रिप्शन पर लिख, लिख देते थे ताकि वो जल्दी से मिटाया ना जा सके, उसे कोई छेड़छाड़ ना कर सके। और people recorded event such as victories in battle. तो राजा जब कोई जीत करते थे, कोई विजय करते थे, किसी दूसरे राजा को जीत लेते थे, तो भी ये बात इंस्क्रिप्शन में लिख दिया करते थे ताकि इस चीज़ को जल्दी से भुलाया ना जा सके, इस चीज़ को जल्दी से मिटाया ना जा सके। एक बार लिख दिया पत्थर पर तो मुश्किल है इसको मिटाना, मुश्किल है इसको भुलाना। इसीलिए इंस्क्रिप्शन बहुत बहुत सारे मात्रा में मिलते हैं, क्योंकि इंस्क्रिप्शन को खराब होने में, डिस्ट्रॉय होने में समय लगता था, तो इंस्क्रिप्शन काफ़ी मात्रा में मिल जाते हैं हमें। आर्कियोलॉजी अनकवरिंग द पास्ट. अब आर्कियोलॉजी क्या, आर्कियोलॉजी का मतलब यह है कि हम पुराने चीज़ों को, पुराने सामानों को, पुरानी जगहों को खोज कर निकालें, ये कहलाता है आर्कियोलॉजी। और जो इस काम को करते हैं वो कहलाते हैं आर्कियोलॉजिस्ट। यहाँ पे आप ये वर्ड देख सकते हैं, ये वर्ड आप यहाँ पर देख सकते हैं, क्या है, आर्कियोलॉजिस्ट, ठीक है। Archaeologist study remains of building, painting, sculpture and excavate to find tools, weapons, pottery, ornament and coins. तो आर्कियोलॉजिस्ट क्या स्टडी करते हैं? बिल्डिंग्स को स्टडी करते हैं, पेंटिंग्स को स्टडी करते हैं, स्कल्पचर को स्टडी करते हैं। स्कल्पचर मतलब मूर्तियां, ठीक है, और एक्सकावेट करते हैं। एक्सकावेट मतलब ज़मीन से निकालना, ज़मीन हटा करके निकालना। क्या निकालते हैं? टूल्स निकालते हैं, वेपन्स निकालते हैं, पॉटरी निकालते हैं, ऑर्नामेंट निकालते हैं, निकालते हैं। ये सब एक्सकावेशन में, आर्कियोलॉजिकल एक्सकावेशन में मिलता है। आप कुछ यहाँ तस्वीरों में देख सकते हैं, बहुत तरह के पॉट्स हैं, ठीक है। तो ये सब क्या मिलता है? आर्कियोलॉजिकल एक्सकावेशन में मिलता है। और जो इंसान ये सब करते हैं उनको बोलते हैं archaeologist. Objects made of stone, bone, baked clay और metal are durable and survive for long time. अब कई तरह के ऑब्जेक्ट्स होते हैं, लेकिन कुछ ऑब्जेक्ट जो होते हैं पके हुए होते हैं और कुछ ऑब्जेक्ट्स कच्चे सामानों के बने होते हैं। जैसे कच-, कच्ची मिट्टी का बना हुआ कोई सामान है तो फिर उसके बचे रहना लंबे समय तक बहुत मुश्किल, लेकिन अगर वही मिट्टी को पका दिया जाए तो वो सुरक्षित रहता है लंबे समय तक। ऐसे यहाँ भी है। तो जो सामान स्टोन के बने, अभी हमने देखा किसकी देखा हमने, हमने देखा इंस्क्रिप्शंस को। अभी हमने देखा किसको देखा, हमने देखा इंस्क्रिप्शंस को, ठीक है। तो इंस्क्रिप्शन जो है पत्थर पर लिखी गई राइटिंग है। तो इंस्क्रिप्शन जब एक्सकावेशन में मिलते हैं तो वो काफ़ी लंबे समय तक बचे रहते हैं, सुरक्षित रहते हैं। लेकिन हमने देखा कि जो मैन्यूस्क्रिप्ट है वो एक्सकावेशन में शायद ही कभी मिले। मैन्यूस्क्रिप्ट एक्सकावेशन में नहीं मिलते हैं। क्यों? क्योंकि वो किस पर लिखे गए हैं? पत्तों पर लिखे गए हैं। तो पत्तों पर लिखे होने के कारण या बार्क पर लिखे होने के कारण वो ख़राब हो जाते हैं। इस कारण से आर्कियोलॉजिस्ट में एक्सकावेशन में मैन्यूस्क्रिप्ट नहीं मिलते। तो मैन्यूस्क्रिप्ट कहाँ मिलते हैं? अभी हमने पढ़ा था उसको, वो मंदिर में मिलते हैं, टेम्पल्स में मिल जाते हैं, ठीक है, या मॉनेस्ट्रीज में मिलते हैं। तो मैन्यूस्क्रिप्ट मिलने की जगह है मॉनेस्ट्रीज या टेम्पल्स, इसलिए वो आर्कियोलॉजी आर्कियो उसमें नहीं मिलते, आर्कियोलॉजिकल सर्वे में एक्सकावेशन में नहीं मिलते। वहाँ एक्सकावेशन में क्या-क्या मिलेगा? जो सामान ख़राब नहीं हो सकता, जो जल्दी डिस्ट्रॉय नहीं हो सकता, जैसे स्टोन का बना सामान, ठीक है, जिसमें आता है इंस्क्रिप्शंस, और भी सामान जो भी स्टोन का बना हो वो सब एक्सकावेशन में मिल सकता है। बोन का बना हुआ, बोन का बना सामान जल्दी ख़राब नहीं होता, लंबे समय तक टिक जाता है, कई हज़ारों सालों तक टिक जाता है, तो वो मिलता है। बेक्ड क्ले, पका हुआ जो मि-, मिट्टी का सामान है, ठीक है, तो वो मिल जाता है। मेटल का सामान, लोहे का, स्टील का, कॉपर का, इन चीज़ों का, स्टील तो नहीं था उस वक्त ज़्यादातर, लेकिन लोहे का, कॉपर का या इस तरह की जो चीज़ें थी, इनके बने हुए जो सामान हैं वो भी मिल जाता है, क्योंकि ये भी लंबे समय तक रहते हैं। आर ड्यूरेबल, ये सब ड्यूरेबल है, ठीक है, यानी कि लंबे समय तक चलने वाले हैं, and survive for long time, और लंबे समय तक सर्वाइव करते हैं। Clue from bones and plants, तो प्लांट्स और बोन्स से हमको क्या क्लू मिल सकते हैं? Archaeologist study, archaeologist also study bones of animals, birds and fish to understand past diets. तो आर्कियोलॉजिस्ट जो है एनिमल्स के और बर्ड्स के और फिश के बोन्स को भी स्टडी करते हैं ताकि वो पुराने समय के डाइट को समझ सके, पुराने समय के भोजन को समझ सके, ठीक है। क्योंकि आप देखते हैं कि कई बार जो बर्ड्स होते हैं, जो एनिमल्स होते हैं, वो इंसान के साथ ही साथ रहते हैं और वही चीज़ खाते हैं जो इंसान उनको ऑफर कर रहा है। दूसरी बात, कई बार इंसान फिश का सेवन करता है, फिश को खाता है, बर्ड्स को भी खाता है, ठीक है, अलग-अलग एनिमल्स को खाता है। तो अगर इंसान के आसपास इस तरह की बोन्स मिलती हैं और ऐसा लगता है कि उसे कुक किया गया है, ठीक है, किसी बर्तन में मिलती है, तो इसका मतलब ये लोग इस तरह की चीज़ें खाते थे। Plant remains like charred seeds of grains और pieces of wood provide additional insights. तो प्लांट के रिमेन्स होते हैं, यानी कि प्लांट के अगर कुछ बचा हुआ हिस्सा होता है, कौन कौन सा है, जैसे कि सीड्स बच जाएं, क्योंकि प्लांट का जो बॉडी है वो तो बचना मुश्किल है क्योंकि वो ख़राब हो जाता है, समय के साथ साथ डिस्ट्रॉय हो जाता है। लेकिन प्लांट के कुछ ऐसे पार्ट्स हैं जो बच जाते हैं लंबे समय तक, जैसे अगर हार्ड सीड हो कोई, ठीक है, चार्ड सीड हो, यानी कि जला हुआ सीड, अगर भोजन पकाते हुए कोई हिस्सा जल गया हो और वो एक्सकावेशन में मिल जाता है कभी-कभी, तो इससे समझ में आता है अच्छा चावल इस्तेमाल होता था। अब चावल, एक साबुत चावल मिलना मुश्किल है, लेकिन अगर वो जल गया हो तो वो हार्ड हो जाता है, तो इसलिए वो हज़ारों साल तक बचा रहता है। पीसेस ऑफ वुड कभी-कभी मिल जाते हैं, तो इससे बहुत सी चीज़ें समझ में आती है कि किस चीज़ का कैसे इस्तेमाल होता था। तो इस तरह से चीज़ों को देख करके हम लोग या साइंटिस्ट जो है, आर्कियोलॉजिस्ट जो है, एक कहानी बिल्डअप करते हैं, एक कहानी बनाते हैं, यानी कि अच्छा ये चीज़ है तो इसका मतलब ये होता होगा, ये चीज़ है इसका मतलब ये चीज़ इस्तेमाल होती होगी। तो इस तरीके से करके वो इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं। Historical sources and reconstruction, historical sources का इस्तेमाल करके रिकंस्ट्रक्शन करना। रिकंस्ट्रक्शन का मतलब होता है कि वो पूरे सीन को क्रिएट करना कि अच्छा इस सामान का इस्तेमाल कैसे होता होगा, एक कहानी बनाना उस पर। ठीक है, जैसे कि कोई अगर कुछ घटना हो जाए और आपको समझना हो तो दोबारा आप उसको पूरा क्रिएट करते हैं, रिक्रिएट करते हैं, तो उसी को बोलते हैं reconstruction. Historians use the term sources to refer to information from manuscripts, inscriptions and archaeological. तो हिस्टोरिकन्स जो भी इनको इंफॉर्मेशन मिलती है कहाँ से, मैन्युस्क्रिप्ट से, यानी हाथ से लिखे हुए जो पत्ते, पत्तों पर जो हाथ से लिखी गई जानकारी होती है, या इंस्क्रिप्शन यानी जो पत्थरों पर लिखी गई जानकारी है, या आर्कियोलॉजी या, या यानी कि जो ज़मीन से आर्कियोलॉजिकल एक्सकावेशन करके बिल्डिंग हो गया, कोई सामान हो गया, इनसे जो जानकारी मिल रही है, इन चीज़ों को ये लोग क्या कहते हैं, सोर्स कहते हैं। सोर्स का कहने का क्या मतलब है कि यहाँ से जो भी जानकारी मिल रही है उसका यूज़ करके ये अब कहानी रिकंस्ट्रक्ट करेंगे, उस वक्त की जो इन्फॉर्मेशन है उसको रिकंस्ट्रक्ट करेंगे। By piecing together these clues, historians reconstruct the past like detective solving a mystery. तो इन चीज़ों को जान के, इन सोर्सेस को क्लू की तरह यूज़ करते हैं। क्लू का मतलब हो गया सुराग, सुराग की तरह, सुराग की तरह यूज़ करते हैं और सुराग की तरह यूज़ करके हिस्टोरियंस कहानी बनाते हैं। बिल्कुल वैसे ही जैसे कि कोई इन्वेस्टिगेशन करता है, कोई अपराधी को पकड़ता है सबूतों का और सुरागों का यूज़ करके, जैसे एक डिटेक्टिव सॉल्व करता है किसी केस को और एक कहानी बनाता है। अब उसे तो पता नहीं क्या हुआ था, उन, उसको जो सुराग मिले उन्हीं के आधार पर वो कहानी को बनाएगा। ठीक इसी तरीके से हिस्टोरियंस को भी जो सुराग मिलते हैं, अभी सुराग क्या है, ये सुराग है मैन्युस्क्रिप्ट, ये सुराग है इंस्क्रिप्शंस, ये सुराग है आर्कियोलॉजिकल एक्सकावेशंस में मिली हुई चीज़ें।
तो इन, इन सुरागों का, इन क्लूज का यूज़ करके हिस्टोरियंस कहानी को रिकंस्ट्रक्ट करते हैं, दोबारा उस कहानी को बनाते हैं। अच्छा, ये राजा ऐसा करता होगा, वो राजा ऐसा करता होगा, उस यहाँ पर जनता ऐसे रहती होगी, वहाँ जनता वैसे रहती होगी। तो इस तरह की कहानियों को वो रिकंस्ट्रक्ट करते हैं। One past or many. Different group of people had distinct past such as herder, farmer, kings, merchants and craftsmen. अच्छा, एक बात और इंपॉर्टेंट जानने वाली है कि जो भी हम कहानी पढ़ रहे हैं वो किसी एक इंसान के नज़रिए से पढ़ते हैं। कई बार कई बार हो सकता है हमें रा-, कहानी राजा की पता चल जाए, लेकिन ऐसा नहीं है कि जो कहानी राजा की है वही सारी कहानी फार्मर की भी होगी, वही कहानी मर्चेंट की भी होगी, वही कहानी क्राफ्टमैन की होगी। सबका जीवन अलग-अलग हो सकता है। हो सकता है कि राजा बड़े आराम से रहता हो, लेकिन जो फार्मर है वो बहुत मुश्किल में रहते हों, उनका जीवन बहुत ही कठिन हो। तो ये सब चीज़ें हो सकती हैं। तो इसलिए कहने को तो वो एक ही हिस्ट्री है, लेकिन उस हिस्ट्री को बता कौन रहा है, वो किसकी कहानी है, वो इससे पता चलता है कि वो किस तरह का हिस्ट्री, हिस्ट्री हमारी हो सकती है। Practices and customs also varied in different regions of the country. एक बात और है बहुत इंपॉर्टेंट कि देश के, पूरे देश में एक ही तरह के रिवाज नहीं होते हैं, पूरे देश में एक ही तरह का कल्चर नहीं होता है, एक ही तरह का प्रोसेस फॉलो नहीं होता है। अलग-अलग लोगों अलग-अलग तरह के चीज़ों को करते हैं अलग-अलग तरीके से। फॉर एग्जांपल, अभी आज के ज़माने में भी आप देखें कि कोई त्यौहार मनाया जाता है तो नॉर्थ इंडिया में हो सकता है कुछ अलग तरीके से मनाया जाए, साउथ इंडिया में अलग तरीके से मनाया जाए, सेंट्रल इंडिया में अलग तरीके से मनाया जाए। एग्जाम्पल के लिए देखिए, शादियों का तरीका होता है तो शादियाँ हो सकता है कि नॉर्थ इंडिया में अलग तरीके से मनाई जा रही हों, साउथ इंडिया में शादियाँ अलग तरीके से होती हों, उनका तरीका अलग होता हो, अलग-अलग रस्म होते हों। तो ये, ये प्रोसेस होता है। ऐसे पहले भी होता था कि राजा अगर है तो वो एक ही तरीके से राजा बना होगा हर जगह पे, ज़रूरी नहीं है। राजा बनने पे एक ही तरीके का प्रोसेस फॉलो होगा, ये भी ज़रूरी नहीं है। राजा एक ही तरह के काम करेगा, ये भी ज़रूरी नहीं है। तो हर जगह अलग-अलग तरह के कल्चर हो सकते हैं। पास्ट ऑफ ऑर्डिनरी पीपल, कई बार जो हम कहानियाँ सुन रहे हैं वो राजाओं की कहानियाँ सुनते हैं, लेकिन ऑर्डिनरी पीपल, ऑर्डिनरी मतलब आम लोग का भी एक पास्ट हो सकता है। The lives of ordinary people like hunter, fishing, folk gatherers, farmers and herder, herders are not as well documented as those of kings. ये भी जरूरी बात है कि जो आम लोगों का जो जीवन है, आम लोगों का जो इतिहास है, वो उस तरीके से उतना अधिक डॉक्यूमेंट नहीं किया गया है जितना कि राजाओं का किया गया है। राजाओं के बारे में बहुत सारी कहानियां हैं, बहुत सारा इतिहास है, उसमें मैन्युस्क्रिप्ट लिखे गए हैं, इंस्क्रिप्शन भी लिखे गए हैं, लेकिन आम लोगों के बारे में बहुत कम जानकारियाँ मिलती हैं हमें। इसलिए जो इतिहास है उसको बहुत सावधानी से और खोज के पढ़ना पड़ता है कि हमें आम लोगों के बारे में जानकारियाँ मिलें, तभी वो पिक्चर कंप्लीट होती है।
Archaeology helps fill the gap but much remains unknown about their lives. अब आर्कियोलॉजी जो है इस गैप को फिल करने में हेल्प करती है। क्यों? क्योंकि मैन्युस्क्रिप्ट तो किसी राजा के बारे में, किसी बड़े आदमी के बारे में लिखा जाता था, तो इसका मतलब मैन्युस्क्रिप्ट में जो जानकारियां हैं वो राजाओं के बारे में होंगी। इंस्क्रिप्शन खुद कौन लिख रहा है? अधिकतर मामले में राजा ही लिखवा रहे हैं, तो इसका मतलब इंस्क्रिप्शन से भी हमें जानकारी अधिकतर किसके बारे में मिलेगी? राजाओं के बारे में ही मिलेगी। लेकिन जो आर्कियोलॉजिकल चीज़ थी, आर्कियोलॉजिकल एक्सकावेशन है, इसमें कई बार आम लोगों के बारे में भी जानकारी मिल जाती है, लेकिन ये भी पूरी नहीं है, ठीक है, ये भी काफ़ी अधूरी रहती है, लेकिन फिर भी कुछ हद तक मिलती है जानकारी। अंडरस्टैंडिंग डेट्स, आइए हम लोग डेट्स को भी समझने की कोशिश करते हैं। Dates are counted based on the birth of Jesus Christ with years after his birth represented as AD, Anno Domini. तो जो भी डेट आप आजकल इस्तेमाल कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल अगर ये ईयर 2023 है तो ये 2023 तो कोई चीज़ जीरो जीरो भी रही होगी, कोई चीज़ वन भी रही होगी, कोई चीज़ टू भी रही होगी। तो ये जो जीरो वन टू ये कब काउंटिंग शुरू हुई और क्या हम अपनी तरफ से इसकी काउंटिंग नहीं कर सकते? क्या मान लीजिए आप कोशिश करें कि चलो आज से हम अपना ज़ीरो शुरू करते हैं, तो क्या ये पॉसिबल है? और ये चीज़ कैसे हुई कि पूरी दुनिया में ये 2000 का जो है ये किया जाने लगा। तो इसका जो मेन है ये बर्थ ऑफ जीसस होता है। जिस साल में जीसस का बर्थ हुआ था उसको जीरो के तौर पर लेते हैं, ठीक है, और उसके बाद के जो भी ईयर्स हैं उसको हम लोग फिर वन टू काउंट करते रहते हैं हर साल। और ये चीज़ दिखाने के लिए कि ये जीसस के बर्थ के बाद हम लोग काउंटिंग कर रहे हैं, हम लोग वर्ड यूज़ करते हैं एडी, ठीक है। तो एडी का मतलब होता है Anno Domini. Dates before his birth are counted backward and marked with BC. तो उसके पहले के जो डेट्स हैं वो बैकवर्ड काउंट होते हैं और उनको बीसी मार्क करते हैं, बिफोर क्राइस्ट, ठीक है। अभी कैसे काम करता है इसको आप देखिए। सपोज मान लीजिए कि ये जीरो है, ठीक है, अब इसके बाद की जो भी चीज़ें हैं वो काउंट होंगी एडी में, ठीक है। यहाँ से जीरो से लेकर यहाँ आगे कुछ भी जाएंगी वो एडी में काउंट होगा। वन है तो वन एडी, टू है तो टू एडी। अब कभी आपका 2023 आ गया तो 2023 एडी लिखेंगे उसको, ठीक है। लेकिन जीरो से पहले भी तो कुछ समय रहा होगा और उस वक्त भी चीज़ें कैसे काउंट होगी, तो उसके लिए मान लीजिए अगर एक साल पहले का है, ठीक है, तो अब देखिए ये बैकवर्ड काउंट हो रहा है, ये हम लोग एक साल पहले बोल रहे हैं, दो साल पहले, ठीक है, दो साल पहले मतलब टू बी सी हो गया, दो सौ साल पहले मतलब टू हंड्रेड बी सी, ठीक है। तो ये जो 200 साल पहले है ये आपके 2023 से 200 साल पहले नहीं है, ये यहाँ के जीरो से 200 साल पहले है। तो आपके समय से इसकी दूरी कितनी हुई, एक तो यहाँ जीरो से लेके आप 2023 ऐड कर दीजिए, ठीक है, प्लस आप 200 कर दीजिए, तो हो गया 2223, इतनी दूरी हो गई आपके यहां से इसकी, ठीक है। क्योंकि ये जो बिफोर क्राइस्ट है, बीसी, ठीक है, यानी उल्टा जो काउंटिंग हो रही है वो जीरो से हो रही है। तो जीरो से एक साल पहले, जीरो से दो साल पहले, जीरो से 2000 साल पहले, 2000 बीसी, ठीक है, ये यहाँ से नहीं हो रही है। अगर कोई चीज़ 2000 यहाँ है तो वो आपके यहाँ से लगभग चार फोर थाउजेंड ईयर्स हो गई, ठीक है, क्योंकि 2000 साल तो जीरो से हुई और 2000 साल आप यहाँ से आगे आ चुके हैं, ठीक है। तो 2023 प्लस 2000 तो 4023 ईयर्स हो गई आपके यहाँ से, ठीक है। तो 2023 एडी में आप हैं और 2023 बीसी की वो, 2000 बीसी की वो घटना है, ठीक है। तो यानी कि आप अभी के समय से कितना पहले की बात हो गई, वो लगभग 4000 साल पहले की बात हो गई। तो ये जो बीसी काउंट हो रहा है वो इस जीरो से काउंट हो रहा है कि इसके पहले कितना हुई, ठीक है। ये बिल्कुल ऐसे ही जैसे कि मान लीजिए कि आपको शायद कभी-कभी पेरेंट्स बोलते हो कि तुम्हारे बर्थ से 2 साल पहले हमारी शादी हुई थी, ठीक है। तो अब मान लीजिए अगर आपके बर्थ को 0 ईयर माना जाए तो वहां से 2 साल पहले, ठीक है, 1 ईयर 2 ईयर बिफोर सी, बिफोर सी से मतलब समझिए चाइल्ड, तो बिफोर चाइल्ड, ठीक है, 2 ईयर बिफोर चाइल्ड हमारी शादी, टू बी सी, ठीक है। मतलब यहाँ पे वैसे तो बीसी का मतलब बिफोर चाइल्ड नहीं होता है, वो होता है बिफोर क्राइस्ट। तो I hope आपको समझ में आया होगा ये कॉन्सेप्ट कि टाइम कैसे यहाँ पे काम करता है, एडी और बीसी का यूज करते कैसे हैं। बीसीई एंड सीई, अब बीसीई और सीई क्या है? In modern times BCE before common era and CE common era are used instead of the C, BC and AD in some context. कहीं कहीं बीसीई का यूज होने लगा है instead of BC and AD. तो बीसी का मतलब होता है बिफोर कॉमन एरा और सीई का मतलब होता है common era. These terms are used globally and in India the Christian era dating system began about 200 years ago. तो जो क्रिश्चियन एरा जो है डेटिंग सिस्टम है वो लगभग 200 साल पहले शुरू हुआ। क्रिश्चियन एरा का मतलब जो कि हम लोग ये बीसी और एडी यानी क्राइस्ट के आधार पर गिन रहे हैं, तो क्राइस्ट के आधार पर गिन रहे हैं तो वो क्रिश्चियन एरा हो गया, ठीक है। तो यानी कि बीसी और एडी ये दोनों ही क्रिश्चियन एरा है, क्योंकि इन दोनों में क्राइस्ट का यूज किया जा रहा है जिसमें क्राइस्ट के ईयर को जीरो माना गया है, ठीक है। तो ये जो सिस्टम है ये 200 साल पहले अभी यूज होना शुरू हुआ है, बड़ा ही पॉपुलरली। ऐसा क्या क्यों है? अगर आपको याद हो कि 200 साल पहले पूरी दुनिया में, खासतौर से इंडिया में और आसपास के कंट्रीज़ में ब्रिटिश रूल था। तो ब्रिटिश जनरली किस रिलीजन को फॉलो करते थे? ये क्रिश्चियनिटी को फॉलो करते थे। तो ये जहाँ जहाँ भी ये लोग गए या यूरोपियंस जहाँ जहाँ भी गए, इन्होंने इसी सिस्टम को, डेटिंग सिस्टम को यूज़ किया, क्राइस्ट बेस्ड। तो ये इस तरह का यूज़ होने लगा। अच्छा, आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि इंडिया में इसके अलावा भी और भी डेटिंग सिस्टम यूज़ होते हैं, जैसे कि हम लोगों ने पढ़ा है विक्रम संवत के बारे में, अगर आपने सुना हो, विक्रम संवत, ठीक है, शक संवत, ठीक है, ये भी इंडिया में यूज होता है। ठीक है, इनका भी अपना डेटिंग सिस्टम है, इसके हिसाब से पंचांग बनते हैं। वो बिल्कुल वैसे जैसे कैलेंडर होता है आपका वैसा ही होता है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है उसको समझना, हालांकि कोई बहुत ज़्यादा भी नहीं है। तो इस तरह की चीज़ें बनाई जाती हैं। ये जो विक्रम है एरा है, विक्रम संवत है और शक संवत है, इसमें और जो क्राइस्ट एरा है इसमें कुछ ईयर्स का डिफरेंस होता है। आप समझ, जैसे कि मान लीजिए इसका जीरो यहाँ माना गया है और यहाँ पर इसका टेन मान लिया, जीरो इसका यहाँ है, तो यानी इन दोनों के बीच में टेन ईयर का गैप है। यानी कि अगर अब एक सिस्टम ए है और एक सिस्टम बी है, तो ए वाला जब जीरो बता रहा है तब तक बी वाले में जीरो से वन टू थ्री फोर टेन हो चुका है। ठीक है, तो अगर बी वाले से काउंट करेंगे तो वो कहेगा कि भाई अब तो दस साल हो गए, इसको हम लोग टेन कह सकते हैं। लेकिन ए वाले से काउंट करेंगे तो कहेगा नहीं अभी तो जीरो, अभी तो हम लोग आज ही काउंट करना शुरू किए हैं। ऐसे कोई सी हो सकता है जो इससे भी थोड़ा पचास साल आगे हो, इस ए से भी, या तो ये क्या होगा, ये यहाँ, ये तो इसका जीरो यहाँ पर होगा। ठीक है, तो ये सी वाला कहेगा भाई अभी तो मैंने काउंट शुरू भी नहीं किया। ठीक है, तो अलग-अलग कैलेंडर सिस्टम में अलग-अलग काउंट हो सकता है डिपेंडिंग कि उसका जीरो कहाँ पर है। जैसे जो क्राइस्ट एरा है उसमें जीरो हम लोग क्राइस्ट के बर्थ को मानते हैं, और जनरल जो हम लोग टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री कह रहे हैं ये क्रिश्चियन कैलेंडर या क्राइस्ट कैलेंडर के हिसाब से ही है, जिसमें कि एडी और बीसी का सिस्टम है। ठीक है, तो इस तरह से हो सकता है। अब इसको हम लोग करेक्ट कैसे करते हैं, तो हमें ये देखना पड़ता है अच्छा दस साल का गैप है, तो जब भी कोई बताएगा कि टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री हमको अगर बी में देखना होगा तो हम उसमें दस साल घटा देंगे तो टू थाउजेंड थर्टीन हो जाएगा, तो हम बी में टू थाउजेंड ट्वेंटी थर्टीन देखेंगे। ऐसे ही या ऐड कर देंगे, ठीक है, सॉरी इसमें ऐड करेंगे, ठीक है, तो ये थर्टी थ्री हो जाएगा। और अगर हम सी में देखने जाएंगे तो फिफ्टी ईयर्स घटा देंगे उसमें। तो इस तरीके से हम एडजस्ट करते हैं कैलेंडर्स को और तब दूसरे कैलेंडर में उसको देखते हैं। इस्लामिक वर्ल्ड में, मुस्लिम कंट्रीज में एक कैलेंडर यूज होता है हिजरी, जिसका कि नाम है हिजरी कैलेंडर। ये लोग हिजरी मुस्लिम्स जो हैं वो हिजरी कैलेंडर के हिसाब से अपने त्योहारों को, अपने फेस्टिवल्स को सेलिब्रेट करते हैं। हिंदू जो हैं वो शक संवत, विक्रम संवत के हिसाब से करते हैं। ठीक है, तो आप इसके बारे में और डिटेल्स में भी जान सकते हैं। अगर आपको कैलेंडर्स के बारे में डिटेल में जानना है तो कमेंट में ज़रूर पूछिए, मैं एक बहुत ही अच्छा इस पर वीडियो बना दूंगा जिससे कि आपको सारे कैलेंडर सिस्टम्स बहुत अच्छे से समझ में आ जाएंगे। BP before present, another dating term used in BP before present, commonly used in scientific context. तो बीपी भी यूज होता है बिफोर प्रेजेंट, ये एक तरीके से आज के टाइम से कितने साल पहले, इस तरह से कुछ होता है ये, ठीक है। Conclusion, exploring various sources help us unlock the secrets of the past and understand our shared history. Studying the past is like embarking on the adventure of discovery. तो हम कुछ बहुत कुछ नया सीखते हैं जब हम पास्ट को एक्सप्लोर करते हैं, पास्ट को समझने की कोशिश करते हैं। अच्छा, अभी हमने अगर एक हम जल्दी से रिव्यू करें कि हमने क्या पढ़ा, तो सबसे पहले जो चीज़ हमने पढ़ी है वो है कि हिस्ट्री से हमें क्या जानने को मिलता है। तो हमने पहली चीज़ पढ़ी व्हाट, तो हमें हिस्ट्री से बहुत कुछ जानने को मिलता है। आम लोगों के जीवन के बारे में जानने को मिलता है, राजाओं के बारे में जानने को मिलता है, बच्चों के जीवन के बारे में, क्राफ्टमैन के जीवन के बारे में, अलग-अलग तरह के क्राफ्टमैन थे, उनका जीवन कैसा था, तो इन चीज़ों के बारे, बारे में हमें जानने को मिलता है। और वेयर का जवाब मिलता है, कोई घटना कहाँ हुई। जैसे कि हमने देखा कि, अ, पहले इंसान गैदरर थे, ये लोग नर्मदा के आसपास काफ़ी ज़्यादा मात्रा में, हम इनके बारे में हमें इतिहास में पता चलता है। इसके बाद ये लोग हंटर हो गए। इसके बाद जो है Kirthar range, Sulaiman range, Garo hills, Vindhya hills, इन सब इन हिल्स के आसपास जो है क्या हुआ, ये धीरे धीरे एग्रीकल्चर शुरू हुआ। तो ये सब कुछ हमें जानने को मिलता है। हाउ, हमें इन सब चीज़ों के बारे में पता कैसे चला, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, हमें पता कैसे चला इन चीज़ों के बारे में। हमें इन चीज़ों के बारे में पता चला मैन्युस्क्रिप्ट से, हमें इन चीज़ों के बारे में पता चला इंस्क्रिप्शन से, हमें इन चीज़ों के बारे में पता चला आर्कियोलॉजिकल एक्सकावेशन से, ठीक है। तो इ-, इस तरह से हमें इन चीज़ों के बारे में पता चलता है। इसके बारे में हम, इसके अलावा हम जो इतिहास में बहुत सारी चीज़ों लोगों के बारे में जानते हैं, जैसे राजाओं के बारे में जानते हैं, आम लोगों के बारे में जानते हैं। आम लोगों के बारे में कम जानकारी मिलती है लेकिन फिर भी मिल जाती है, ठीक है। तो हमने देखा इस फिर डेट सिस्टम्स के बारे में भी हमने जाना, अलग तरह के डेट सिस्टम्स होते हैं, ठीक है, Christian era, A D, B C, B C E, C E, ये सब चीज़ों के बारे में हमने जाना। तो इतनी सारी जानकारियाँ हमें आज के इस चैप्टर से मिली। आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर कुछ भी समझ में नहीं आया तो प्लीज़ कमेंट में बताइए। अगर आप अगला वीडियो भी चाह रहे हैं और आपको समझ में आया है तो कमेंट में वो भी बताइए। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, अगर आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आया है और आप इस पे एक्सरसाइज चाहते हैं, इसके क्वेश्चंस का सोल्यूशन चाहते हैं, वर्कशीट भी चाहते हैं ताकि आप प्रैक्टिस कर सकें, तो कमेंट में बताइए। तो अगर आप वर्कशीट की डिमांड करेंगे तो मैं इसके वर्कशीट वीडियो भी बना करके आपको दूंगा। Thank you friends.